इंस्टाग्राम, जी हां, इंस्टाग्राम से आपके लिए एक बहुत ही बढ़िया और यूनिक पार्ट टाइम कमाई करने का तरीका मैं आज आपके लिए ढूंढ कर लाया हूं दोस्तों। 100% प्रैक्टिकल तरीका है। इस तरीके से आज की डेट में सैकड़ों भारतीय लोग अपने घरों में बैठकर बहुत अच्छी पार्ट टाइम कमाई कर रहे हैं और सारी कमाई यूएस डॉलर्स में होती है दोस्तों। और इसी वीडियो में मैं आपको आज एक बहुत बड़ा पेमेंट प्रूफ भी दिखाने जा रहा हूं कि वो कौन-कौन से भारतीय लोग हैं, वो कितना-कितना पैसा इस अनोखे और नए तरीके से अपने घर बैठकर कमा रहे हैं। अगर आप सिर्फ 10वीं पास हैं तो भी इस तरीके से कमाई कर सकते हैं, चाहे आप स्टूडेंट हैं, हाउसवाइफ हैं, कोई जॉब करते हैं या बिजनेस करते हैं, बिना एक पैसे की Investment किए सिर्फ अपने मोबाइल फोन से ही बहुत अच्छी पार्ट टाइम कमाई करके ले जा सकते हैं। ये वीडियो आप पूरा देखिएगा तभी आप सब कुछ सीख पाएंगे। हेलो फ्रेंड्स, कैसे हैं आप? जैसा कि आप जानते ही हैं, मेरा नाम है sanjiv kumar जिंदल। मैं पिछले 26 सालों से एक एचआर रिक्रूटमेंट प्रोफेशनल हूं। मैं आपके लिए फुल टाइम जॉब और पार्ट टाइम जॉब से रिलेटेड वीडियोस बनाकर रेगुलरली लेकर आता हूं। दोस्तों, इस धरती के ऊपर सबसे ज्यादा पैसा अमेरिका और यूरोप में है। अमेरिका और यूरोप में रहने वाले लोगों के पास बेहिसाब पैसा होता है दोस्तों। उनकी जेब से पैसा निकालना सबसे आसान होता है क्योंकि इन लोगों के शौक भी निराले ही होते हैं। और सबसे बड़ी बात यह है दोस्तों कि ये अमेरिकन और यूरोपियंस दिल खोलकर बेहिसाब पैसा खर्च करते हैं अपने शौक पूरे करने के लिए। इन लोगों का एक बहुत ही यूनिक शौक है और वो ये है कि पैसा खर्च करके instagram story फोटोज और instagram story वीडियोस बनवाना। और इन लोगों के सिर्फ एक इस शौक की वजह से आज की डेट में 300 से ज्यादा भारतीय लोग अपने घरों में बैठकर मजे से बढ़िया पार्ट टाइम कमाई कर रहे हैं। तो दोस्तों, क्या आप भी इसी तरीके से बहुत अच्छी यूएस डॉलर्स में पार्ट टाइम कमाई करना चाहेंगे? आप में से जिन लोगों को यह नहीं पता है कि instagram story क्या होती है, तो देखिए, ये है एक इंस्टाग्राम अकाउंट और ऐसी होती है instagram story वीडियो, ठीक है, और ऐसी होती है instagram story फोटो। आपने देख लिया, बहुत बढ़िया है ना। आपको ये काम करना नहीं आता है, ये मुझे अच्छी तरह से पता है दोस्तों, आप चिंता मत कीजिए। मैं इसी वीडियो में आपको ये काम करना सिखाऊंगा। अगर आप सिर्फ 10वीं पास भी हैं और आपने आज से पहले इस तरह का काम पहले कभी भी नहीं किया है, तो भी इस वीडियो के खत्म होने से पहले आप एक प्रोफेशनल लेवल का world class Instagram story photos और इंस्टाग्राम स्टोरी वीडियोस बनाना सीख चुके होंगे, ये मेरी गारंटी है दोस्तों। देखिए दोस्तों, काम इस तरह से करना है। सबसे पहले दुनिया की एक सबसे बड़ी और जेन्युइन freelancing site के ऊपर जाकर 100% फ्री में रजिस्ट्रेशन कर लेना है। इसी freelancing site से इंस्टाग्राम स्टोरीज फोटोज और इंस्टाग्राम स्टोरीज वीडियो बनाने का काम पकड़ लेना है। इसी freelancing site से आज की डेट में सैकड़ों भारत के लोग अपने घरों में बैठकर बहुत अच्छी कमाई करते हैं। और वो कौन से लोग हैं, कितनी कमाई करते हैं, मैं इसी वीडियो में आपको पेमेंट प्रूफ दिखाने जा रहा हूं। और आप भी यही काम कैसे इसी freelancing site से पकड़ेंगे, ये मैं आपको इसी वीडियो में दिखाऊंगा और सिखाऊंगा भी। उसके बाद एक नहीं तीन, जी हां तीन अलग-अलग 100% फ्री डिजाइनिंग साइट्स पर मैं आपको लेकर चलूंगा और एक-एक करके धीरे-धीरे करके आपको दिखाऊंगा और सिखाऊंगा। एक आपका हाथ पकड़कर जैसे एक बच्चे को सिखाते हैं कि कैसे आप वर्ल्ड क्लास प्रोफेशनल लेवल के इंस्टाग्राम स्टोरीज फोटोज और इंस्टाग्राम स्टोरीज वीडियोस को बना पाएंगे। ये मैं आपको बहुत अच्छी तरह से, बहुत बारीकी से सिखाऊंगा दोस्तों। और ये तीनों डिजाइनिंग साइट्स आपके नए पुराने मोबाइल फोन पर बखूबी चलती हैं, तो आपको इस चीज की चिंता करने की आवश्यकता नहीं है कि आपके पास लेटेस्ट मोबाइल फोन नहीं है या लैपटॉप नहीं है। लैपटॉप की तो आवश्यकता ही नहीं है आपको। और इस तरह से काम करके आप जो भी कमाई करेंगे यूएस डॉलर्स के अंदर, वो 100% सुरक्षित तरीके से आपके भारतीय सेविंग बैंक अकाउंट में पहुंच जाएगी। कैसे, ये भी मैं आपको दिखाऊंगा। तो चलिए मेरे लैपटॉप और मोबाइल पर सीखते हैं और कमाते हैं। तो फ्रेंड्स, ये है मेरे लैपटॉप का स्क्रीन। आप चिंता मत कीजिए, मैं अभी आपको अपने मोबाइल फोन पर भी प्रोसेस दिखाऊंगा, ठीक है। सबसे पहले मैं आपको वो साइट खोल के दिखाता हूं जहां से हम आज काम पकड़कर पूरा कर कर यूएस डॉलर्स में कमाई करने आए हैं। देखिए दोस्तों, ये है Fiverr. Fiverr दुनिया की सबसे बड़ी और रेपुटेड freelancing site है आज की डेट में। देखिए दोस्तों, Fiverr freelancing site के ऊपर 100% फ्री में रजिस्ट्रेशन होता है। वो प्रोसेस कैसे होता है इसके बारे में मैंने एक वीडियो बनाकर यूट्यूब पर पहले से डाल रखा है। उस वीडियो का लिंक इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको मिल जाएगा। आप उसे खोलकर Fiverr freelancing site के ऊपर फ्री ऑफ कॉस्ट रजिस्ट्रेशन कर लीजिए, सिर्फ पाँच मिनट में होता है। और Fiverr freelancing site आपके मोबाइल फ़ोन पर भी उसी तरह से चलती है जैसे लैपटॉप पर। अब आपकी आंखों के सामने मेरा मोबाइल फ़ोन दोस्तों आपको दिख रहा है, ठीक है। अब आप देखेंगे दोस्तों, मेरे मोबाइल फ़ोन पर भी Fiverr freelancing site खुली हुई है। अगर आप Fiverr freelancing site का डेस्कटॉप वर्जन अपने मोबाइल फ़ोन में खोलना चाहते हैं तो बता देता हूं कैसे खुलता है। आपके मोबाइल फ़ोन में भी सबसे ऊपर राइट में आपको तीन डॉट्स दिखेंगे, ऐसे देख रहे हैं। यहां पर क्लिक करेंगे तो एक विंडो खुल गई। इस विंडो में नीचे से थर्ड कैटेगरी है डेस्कटॉप साइट। मैं यहां क्लिक करूंगा दोस्तों तो ये Fiverr freelancing site की डेस्कटॉप साइट मेरे मोबाइल फ़ोन पर खुल गई। आपका फ़ोन कितना भी पुराना हो, आप कोई भी वेबसाइट अपने मोबाइल फ़ोन में इस तरीके से खोल सकते हैं। आपको लैपटॉप की कोई आवश्यकता नहीं है, कोई ज़रूरत ही नहीं है पैसा खर्च करने की अननेसेसरी। दोस्तों, मैं आपको सारा प्रोसेस अपने लैपटॉप पर इसलिए दिखाना पसंद करता हूं क्योंकि लैपटॉप बहुत बड़ा होता है, उसके फॉन्ट बड़े होते हैं, आपको अच्छी तरह से सब दिखता है, मेरे लिए आपको समझाना आसान होता है, ठीक है। लेकिन आप मोबाइल फ़ोन पर भी ये सारा काम आराम से कर सकते हैं दोस्तों, ठीक है। तो अब मैं मोबाइल फ़ोन आपके सामने से हटा देता हूं और सारा काम आपको अपने लैपटॉप पर ही दिखाऊंगा। तो दोस्तों, सबसे पहले मैं आपको पेमेंट प्रूफ दिखाता हूं कि Fiverr freelancing site से आज की डेट में कितने भारतीय, भारत के लोग अपने घरों में बैठकर सिर्फ instagram story बनाकर कितने सारे पैसे कमाते हैं यूएस डॉलर्स के अंदर। अब आप अपनी आंखों के सामने देखिए दोस्तों। अब देखिए, सबसे ऊपर जो सर्च बार है, मैं यहां टाइप करूंगा instagram स्टोरीज, ठीक है। तो आप देखेंगे दोस्तों, ये कितने सारे रिजल्ट्स खुल गए और यहां पर वो सारे लोग आपको दिख रहे हैं जो सिर्फ और सिर्फ instagram स्टोरीज ही बनाने का काम करते हैं और कितने सारे पैसे कमाते हैं। ये करीब तेईस सौ लोग हैं आज की डेट में, ठीक है। अब इनमें से भारत के कितने, क्योंकि ये तो सारी दुनिया के लोग हैं। अब मैं सिर्फ भारत के लोग आपको यहां से दिखाता हूं। देखिए, जहां सेलर डिटेल्स लिखा है, मैं क्लिक करूंगा और यहां से मैं भारत के लोग चुन लूंगा। देखिए, मैंने इंडिया चूज कर लिया। अब आप देखेंगे दोस्तों, दो सौ सतासी आज की डेट में ऐसे भारत के लोग हैं जो Fiverr freelancing site से सिर्फ instagram स्टोरीज बनाने का ही काम करके कितना पैसा कमाते हैं। आप अपनी आंखों से देखिए, प्रूफ जो आप अपने कमेंट्स में मुझे लिखते हैं, प्रूफ दिखाया कीजिए। देखिए आपकी आंखों के सामने है। देखिए, एक भारत का व्यक्ति है, ठीक है, ये एक instagram story बनाने के 10 यूएस डॉलर लेता है दोस्तों। आप चिंता मत कीजिए, आप instagram story बनाना सीख चुके होंगे जब ये वीडियो खत्म होगा, ये मेरी गारंटी है। वीडियो पूरा देखिएगा, ठीक है, आप भी कर सकते हैं। ये व्यक्ति एक instagram story बनाने के 10 डॉलर लेता है और ये 100 से ज्यादा काम पूरे करके दे चुके हैं, यानी एक हजार डॉलर कमा चुके हैं, यानी कि करीब सत्तर बहत्तर हजार रुपया, ठीक है। और ये दूसरे व्यक्ति हैं, ये 35 यूएस डॉलर लेते हैं, ये भी भारतीय हैं, ठीक है, क्योंकि ये भारतीय लोगों की लिस्ट है जो आज की डेट में Fiverr freelancing site से कमाई कर रहे हैं सिर्फ instagram story बनाकर, ठीक है। और ये 42 काम पूरे करके दे चुके हैं। ये जो रेट है ये freelancer या आप खुद डिसाइड कर सकते हैं। ये जो आपको दिख रहा है ये एक तरह का विज्ञापन है जो अलग-अलग लोगों ने डाल रखा है, अ, Fiverr freelancing site के ऊपर। ऐसा ही विज्ञापन आपका भी बनाकर डलेगा इसी freelancing site पर। ये फ्री में डलता है दोस्तों, एक पैसे का खर्च आपकी जेब से नहीं होता है। मैं अभी इसी वीडियो में दिखाऊंगा कि किस तरह से इसी तरह का विज्ञापन बनाकर आप इसी freelancing site Fiverr के ऊपर डाल सकेंगे बिना एक पैसा खर्च किए। सिर्फ 10 मिनट में यह विज्ञापन बन जाएगा दोस्तों। फिर उसके बाद आप जब कमाई करेंगे, आपके पास काम आने शुरू होंगे, आप कितने काम पूरे करके दे चुके क्लाइंट को वो यहाँ दिखेंगे। ये देखिए, ये 29 काम पूरे करके दे चुके, ये 210।
ये भी भारत के लोग हैं, ये पाँच डॉलर लेते हैं। इन्होंने रेट कम रखा इसलिए इनके पास काम ज़्यादा आता है, ठीक है। इसी तरह से आप नीचे देखिए दोस्तों कितना काम है, ये पच्चीस डॉलर लेते हैं, ठीक है, ये पाँच काम पूरे करके दे चुके हैं। अब आप देखेंगे ये चार सौ छिहत्तर काम पूरे करके दे चुके हैं, ये भी भारतीय हैं, ठीक है। instagram story बनाते हैं और एक स्टोरी बनाने का ये 20 डॉलर लेते हैं। यानी कि ये भारत के व्यक्ति सिर्फ instagram story बनाकर क्लाइंट को देकर 9000 यूएस डॉलर कमा चुके हैं दोस्तों, यानी करीब करीब छह साढ़े छह लाख रुपया, और आगे भी कमाएंगे। और हो सकता है यही काम ये व्यक्ति और बहुत सारी freelancing site के ऊपर भी करके देते हो। ये डिटेल्स तो सिर्फ Fiverr डॉट कॉम की है, ठीक है दोस्तों। तो इसी तरह से आप देखेंगे कि instagram story बनाकर ही सिर्फ लोग भारत के कितने सारे पैसे कमाते हैं अपने घरों में बैठ के। ये पूरी लिस्ट है। जब आप इस साइट के ऊपर आएंगे तो अपनी आंखों से ये पेमेंट प्रूफ देख लीजिएगा। देखिए एक पेज दिखाया है, कितने सारे पेज हैं। टोटल जो है वो है करीब करीब आज की डेट में दो सौ सतासी। देखने में सुनने में बहुत ज़्यादा नंबर लगता है, लेकिन इस पूरी दुनिया की आबादी कई अरब है, कई सौ करोड़ है, ठीक है। तो कस्टमर्स की कमी नहीं है। Free of cost Fiverr freelancing site के ऊपर ऐसा ही विज्ञापन बनाकर डाल देना है, आपके पास काम आ जाएगा, काम पकड़ लेना है। instagram story बनानी कैसे है ये मैं आपको एक नहीं तीन अलग-अलग साइट्स के ऊपर इसी वीडियो में सिखाऊंगा। सब फ्री में होगा, आपके मोबाइल फोन पर होगा, ठीक है। सबसे पहले हम काम पकड़ने के लिए ऐसा विज्ञापन बनाकर Fiverr freelancing site के ऊपर डालना सीखेंगे, ठीक है। तो वो अब मैं आपको सिखाता हूं। सबसे ऊपर जाएंगे जहां लिखा हुआ है स्विच टू सेलिंग, यहां क्लिक करेंगे। अब देखेंगे दोस्तों ये Fiverr freelancing site के ऊपर एक डैशबोर्ड खुल गया है। आप सोच रहे होंगे ये मेरी फोटो पहले से कैसे लगी है, मैंने आपके सामने तो लगाई नहीं है। जैसा थोड़ी देर पहले मैंने आपको बताया था, Fiverr freelancing site के ऊपर मैंने पहले से रजिस्ट्रेशन कर रखा है और उसका एक वीडियो भी शूट किया हुआ है जो मैंने पहले से ही यूट्यूब पर डाल रखा है दोस्तों, ठीक है। तो अब मैं वो प्रोसेस दोबारा से नहीं करूंगा। उस वीडियो का लिंक इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिखा हुआ है, आप वहां से जाकर पांच मिनट में अपना रजिस्ट्रेशन कर लीजिए। वहीं पर ये आपकी फोटो वगैरह सब डल जाएगी। वो कैसे डलती है वो मैंने प्रॉपर डिटेल में बिना कोई स्टेप मिस किए सिखाया हुआ है वहां पर। अब मैं यहां दोबारा बताऊंगा, टाइम वेस्ट होगा, ठीक है। तो अब हम जल्दी से अपना गिग बनाएंगे या विज्ञापन बनाएंगे या एडवर्टीजमेंट बनाएंगे, ठीक है। अब मैं यहाँ गिग्स जहां लिखा हुआ है यहां क्लिक करूंगा। अब देखिए दोस्तों यहां लिखा हुआ आ रहा है work your way, you bring the skill, we will make earning easy. यानी कि आपके हाथ में एक स्किल होना चाहिए, कमाई तो हम करवा देंगे, आप सेलर बन जाइए। लिखा हुआ है बिकम अ सेलर, बिना एक पैसा खर्च किए, ठीक है। देखिए यहां लिखा हुआ है a gig is bought every four seconds. जिन लोगों को नहीं पता गिग क्या होता है, कंफ्यूज मत होइए। अगर आप गूगल सर्च भी मारेंगे तो और ज्यादा कंफ्यूज होंगे। आसान भाषा में गिग का मतलब है विज्ञापन या एडवर्टीजमेंट या इश्तिहार, ठीक है, जो आप अपना बनाकर या कोई भी अपना बनाकर Fiverr के ऊपर डाल देता है, फ्री में डलता है, ठीक है। और उस विज्ञापन या इश्तिहार को देखकर कस्टमर आपसे कांटेक्ट करता है। आपका जो भी स्किल है उसका इस्तेमाल करके आप काम पूरा करके कस्टमर को दे देते हैं और पैसे ले लेते हैं। पैसे का लेन देन Fiverr freelancing site के जरिए होता है, उससे आप सेफ रहते हैं। वो सारा प्रोसेस मैं अभी आपको थोड़ी देर में प्रैक्टिकली दिखाऊंगा। यानी कि हर चार सेकंड में Fiverr freelancing site के ऊपर किसी ना किसी विज्ञापन को देखकर कोई ना कोई कस्टमर ऑर्डर प्लेस करता है। ये बहुत अच्छा रेशियो है दोस्तों, ठीक है। अभी तक 50 मिलियन ट्रांजैक्शंस हो चुकी हैं। 50 मिलियन का मतलब हो गया पांच करोड़, पांच करोड़ ट्रांजैक्शंस हो चुकी हैं, यानी पांच करोड़ काम पूरे करके दिए जा चुके हैं Fiverr freelancing site के ऊपर। और जो काम पूरे करके दिए गए हैं उनकी कीमत है पाँच डॉलर से दस हज़ार डॉलर तक, ठीक है दोस्तों। पाँच डॉलर से कम का काम Fiverr freelancing site पर मिलता ही नहीं है, इससे कम का रेट अलाउड ही नहीं है चार्ज करना। पाँच डॉलर तो लेने ही पड़ते हैं, दस हज़ार डॉलर तक एज ए freelancer आप कमा सकते हैं। तो आज मैं आपको ये सिखाने जा रहा हूं कि instagram story बनाकर पैसे कैसे कमाने हैं Fiverr freelancing site से। अब हम अपना एक विज्ञापन डालेंगे Fiverr freelancing site के ऊपर कि हम instagram story बना सकते हैं कस्टमर के लिए और उसका इश्तिहार कैसे बनाना है, चलिए मैं आपको सिखाता हूं। बिकम अ सेलर पर क्लिक करेंगे। अब देखिए ये यहाँ पर आ, सेलर बनने से पहले या अपना इश्तिहार डालने से पहले ये कुछ हमें डिटेल्स दे रहा है, आप चाहें तो इनको देख सकते हैं, ठीक है। अब उसके बाद मैं इसको कंटिन्यू पे क्लिक कर दूंगा। उसके बाद ये देखिए कुछ और टिप्स आपको दे रहा है कि अपनी प्रोफाइल कैसे अच्छी बनाएं ताकि आपको काम पाने के चांसेस बढ़ जाएं, ठीक है। अब मैं यहाँ पर कंटिन्यू पे क्लिक कर दूंगा। अब देखिए यहाँ पर ये कुछ ऐसी चीज़ें लिखी हुई हैं कि भाई आप जो विज्ञापन गिग बनाकर Fiverr freelancing site पर डालने जा रहे हैं वहाँ पर ये सब चीज़ों का ध्यान रखिएगा कि एक ही तरह का गिग बार-बार या विज्ञापन बार-बार मत डालिएगा या कोई मिसलीडिंग इंफॉर्मेशन मत डालिएगा वगैरह वगैरह, ठीक है। तो इसको हम कंटिन्यू कर देते हैं। अब देखिए यहाँ पर कुछ पर्सनल इन्फो करके कुछ दिखा रहा है। जब आप रजिस्ट्रेशन करेंगे दोस्तों तो हो सकता है कि आपके सामने भी ऐसा ही पेज खुले या ये पर्सनल इन्फो वाला पेज ना खुले, आप कंफ्यूज मत होइएगा दोस्तों, क्योंकि ये एक डायनेमिक freelancing site है। तो यहाँ पर जो प्रोसेस है या जो स्टेप्स हैं कई बार चेंज हो जाते हैं। अगर इस तरह की कोई चीज़ आपको दिखे आपके स्क्रीन के ऊपर तो आप चाहें तो इसका मतलब ये है कि अगर आप अपनी पर्सनल इन्फो जो आपने Fiverr पर डाल रखी है चाहे तो उसमें कुछ एडिट कर सकते हैं या उसको कंटिन्यू रख सकते हैं, ठीक है। तो मैंने पहले से अपना रजिस्ट्रेशन कर रखा है, अपनी पर्सनल इन्फो डाल रखी है, तो मैं इसको सिर्फ कंटिन्यू कर दूंगा। अब देखेंगे दोस्तों ये एक प्रोफेशनल इंफॉर्मेशन का एक पेज खुला है। यहाँ पर जब आपने अपनी प्रोफाइल बनाई Fiverr freelancing site के ऊपर तो आपने अपनी प्रोफाइल इस तरह से बनानी है जो आपके स्किल के हिसाब से मैच करती हो, ठीक है दोस्तों। तो देखिए दोस्तों आज हम Fiverr freelancing site से instagram story बनाकर पैसे कमाने आए हैं। तो ये जो हम अपना प्रोफाइल है प्रोफेशनल इन्फो, इसके अंदर थोड़े चेंज करेंगे। अब देखिए जहां ये डिजिटल मार्केटिंग लिखा है, मैं यहाँ चेंज करूंगा। अब देखिए जहाँ ये ग्राफिक्स एंड डिज़ाइन लिखा है मैं ये चूज़ कर लूँगा, ठीक है, क्योंकि जो हमने instagram story बनाकर क्लाइंट को देनी है और पैसे कमाने हैं वो इस कैटेगरी से रिलेटेड होता है, ठीक है। अब मैं यहाँ चाहूँ तो कुछ लिख सकता हूँ कि ये काम मैं कब से कर रहा हूँ। देखिए दोस्तों, मैं आपकी जानकारी के लिए बता दूं, Fiverr freelancing site के ऊपर आप जो भी इंफॉर्मेशन देंगे ये साइट उसका कोई प्रूफ आपसे नहीं मांगता है। मैं आपको दोबारा रिपीट कर दूं, ये freelancing site आपसे कोई प्रूफ नहीं मांगती है, ठीक है। क्लाइंट को तो बढ़िया प्रोफेशनल काम चाहिए, वो ये नहीं चेक करना चाहता कि आप वो काम कितने सालों से कर रहे हैं। आप यहाँ पर कुछ भी इंफॉर्मेशन चूज कर सकते हैं। अब मैंने चूज कर लिया कि मैं ये काम पिछले एक साल से कर रहा हूँ, ठीक है। आप चाहें तो इसको पाँच साल भी रख सकते हैं, ये आपकी चॉइस है। अब देखिए यहाँ लिखा हुआ है choose two to five of your best skills in graphics and design. अब देखिए फ्रेंड्स, जैसा मैंने आपको पहले बताया, कोई भी कस्टमर आपके सर्टिफिकेट्स नहीं देखेगा कि ये काम आपने जो आप क्लेम कर रहे हैं या आपको सारे ग्राफिक्स एंड डिजाइन्स के काम आते हैं, कोई आप हमें सर्टिफिकेट्स की स्कैन्ड कॉपी भेजिए, ऐसा नहीं होगा। शायद कोई दस हज़ार में एक ऐसा हो, अदरवाइज ये चीज़ कोई पूछता नहीं है। बेसिकली आप जो भी यहाँ लिख देते हैं उससे आपको काम पाने में आसानी रहती है दोस्तों, ठीक है। अब देखिए मैं यहाँ पर कुछ पाँच अच्छे स्किल्स चूज कर लेता हूँ। Flyer design, illustrations, graphics for streamers, social media design. क्योंकि हम instagram story बनाकर पैसे कमाने आए हैं आज Fiverr freelancing site से, तो सोशल मीडिया डिज़ाइन रेलेवेंट है, ये आप चूज़ कर लीजिएगा। ये मैंने पांच चूज़ कर लिए हैं, ठीक है। उसके बाद नीचे आएंगे। अब देखिए मुझसे ये पूछ रहा है कि जो आपके स्किल्स हैं, ठीक है, इसमें आपको कितनी ज़्यादा नॉलेज है, ठीक है। अब देखिए मैं यहाँ से इसको एडिट करता हूँ। अब देखिए मैंने यहाँ से इसको कर दिया एक्सपर्ट। अगर आप यहाँ एक्सपर्ट रखते हैं, मैंने अपडेट कर दिया, तो आपके काम पाने के चांसेस बढ़ जाते हैं दोस्तों, ठीक है। आपको इस चीज़ का कोई सर्टिफिकेट नहीं देना कि आप ग्राफिक डिज़ाइनिंग में एक्सपर्ट हैं, किसी ने नहीं मांगना आपसे सर्टिफिकेट, क्योंकि जो आपका कस्टमर है वो दुनिया के पता नहीं किस कोने में बैठा है, ठीक है। और उसके बाद देखिए यहाँ एक लोगो डिज़ाइनर का था, इसको हम चेंज कर देंगे। यहाँ लोगो डिज़ाइनर की जगह हम ले लेंगे फोटो एडिटिंग, ठीक है दोस्तों। यहाँ मैं टाइप कर दूंगा फोटो एडिटिंग, ठीक है, और एक्सपीरियंस लेवल फिर से एक्सपर्ट ले लीजिए। फिर मैं ऐड पर क्लिक कर दूंगा तो देखिए ये ऐड हो गया सब, ठीक है। अब जैसे ये लोगो डिजाइनर है, इसे मैं यहाँ से रिमूव कर देता हूँ, ठीक है। तो ये दो आ गए। अब हम इसमें चाहें तो और भी वीडियो एडिटिंग ऐड कर सकते हैं। देखिए उसी तरह से ये ऊपर आ गया और यहाँ पर मैंने इसको एक्सपर्ट ले लिया और ऐड पर क्लिक कर दिया तो ये ऐड हो जाता है। अब मैं चाहूँ तो और भी ऐड कर सकता हूँ नीचे, ठीक है। आप जितने ज़्यादा स्किल्स यहाँ ऐड कर देंगे उतना ज़्यादा काम पाने का चांस बढ़ जाएगा। मैं बार बार रिपीट कर रहा हूँ, आप यहाँ पर जो भी स्किल्स ऐड करेंगे इसका कोई भी सर्टिफिकेट आपसे नहीं मांग रहा है।
जो क्लाइंट है उसको तो बढ़िया काम चाहिए, वो कैसे करना है मैं इसी वीडियो में आपको दिखाऊंगा और सिखाऊंगा, ठीक है। अगर आप यहाँ पर एक्सपर्ट नहीं लिखेंगे तो आप खुद सोचिए कि कोई काम आपको क्यों देगा, ठीक है दोस्तों। अब हम नीचे आ जाएंगे। अब देखिए यहाँ लिखा हुआ है एजुकेशन। एजुकेशन में आप जो भी लिखेंगे इसका भी कोई सर्टिफिकेट आपसे नहीं मांगता है, ठीक है, ओके। तो यहाँ पर आप एजुकेशन बढ़िया लिखिए ताकि जो आपका कस्टमर है वो अट्रैक्ट हो और आपसे काम करवाने में इच्छुक हो। आप चाहें तो यहाँ पर कुछ भी लिख सकते हैं, यहाँ पे जो एडिट का बटन है यहाँ पर क्लिक करके, ठीक है दोस्तों। और उसके बाद फिर नीचे आते हैं सर्टिफिकेशन, ठीक है। अब मैंने यहाँ पर एक डिग्री लिखा हुआ है, आप चाहें तो यहाँ पर कोई डिग्री लिख सकते हैं आपके एरिया की, आप भारत के जिस भी हिस्से में रहते हो, आ, साल चूज कर लीजिएगा, ठीक है। मैंने आपको जैसे पहले भी बताया, इसका भी कोई आपको सर्टिफिकेट नहीं भेजना है, किसी ने नहीं मांगना है आपसे, ठीक है। आप जो भी यहाँ लिखेंगे उससे आपका कस्टमर इंप्रेस होकर आपको काम देगा। बेसिकली आप यहाँ जॉब ढूंढने नहीं आए हैं दोस्तों, ठीक है, आप यहाँ पर बिजनेस करने आए हैं। जो कस्टमर है उसको आपसे बढ़िया काम चाहिए। आप यहाँ पर डिग्री लिख दें पीएचडी और जो आप instagram story डिजाइन करके दें वो बहुत बेकार हो तो वो उसका क्या करेगा। आप समझने की कोशिश कीजिए। अब मैं वीडियो में आपको इससे ज्यादा खुलकर कुछ कह नहीं सकता हूं, आप समझदार हैं, स्मार्ट हैं, समझ गए होंगे मैं क्या कहना चाह रहा हूं। उसके बाद नीचे आते हैं दोस्तों। अब आप देखेंगे दोस्तों यहाँ लिखा हुआ है पर्सनल वेबसाइट। मुझे मालूम है आप में से ज्यादातर लोगों की पर्सनल वेबसाइट नहीं होगी, इसको आप खाली छोड़ दीजिए, ठीक है। अब आप देखेंगे दोस्तों, मैं आपकी जानकारी के लिए और चीजें बता दूं, जहां पर रेड रंग के डॉट स्टार्स लगे हैं ये जरूरी आपको भरने हैं, ठीक है। लेकिन जहां पर ये रेड रंग के स्टार्स नहीं हैं ये आप खाली छोड़ सकते हैं। लेकिन मैं ये सजेस्ट करूंगा कि एजुकेशन और सर्टिफिकेशन वाले कॉलम में बढ़िया सी एजुकेशन और सर्टिफिकेशन लिख दीजिएगा, इससे आपको काम पाने में आसानी रहती है। आप बिजनेस करने आए हैं दोस्तों, ठीक है। हम कंटिन्यू पे क्लिक कर देंगे। अब आप देखेंगे दोस्तों यहाँ पूछ रहा है लिंक्ड अकाउंट। अगर आप चाहें तो अपना फेसबुक का, ट्विटर का अकाउंट यहाँ पर लिंक कर सकते हैं, ताकि जो भी कस्टमर आपसे काम करवाना चाहे, अगर वो आपके बारे में और इंफॉर्मेशन जानना चाहे तो वो आपके इन पर्सनल सोशल अकाउंट से ले सकता है, ठीक है। आप चाहें तो इनको खाली भी छोड़ सकते हैं, फिलहाल मैं इसको खाली छोड़ देता हूँ, कंटिन्यू पे क्लिक कर दूंगा। अब देखिए दोस्तों यहाँ पर लिखा हुआ है अकाउंट सिक्योरिटी। जब आप Fiverr freelancing site के ऊपर रजिस्ट्रेशन करेंगे तो आपने अपना ईमेल और मोबाइल नंबर वेरीफाई करवाना होता है। दो मिनट का प्रोसेस होता है और उसके बाद आपका ये दोनों ईमेल और मोबाइल नंबर वेरीफाई हो जाता है और उसके बाद फिनिश पर क्लिक कर देंगे। उसके बाद मैं यहाँ पर जहाँ ये फिनिश लिखा है यहाँ पर क्लिक कर दूंगा। तो देखिए दोस्तों अब हम वहां पहुंच गए जहां हम अपना विज्ञापन, इश्तिहार या एडवर्टीजमेंट या जिसे गिग कहते हैं टेक्निकली, वो बनाकर डालेंगे। दो मिनट लगेंगे आपकी आंखों के सामने। सबसे पहले गिग या इश्तिहार या विज्ञापन का टाइटल क्या होगा वो मैं यहाँ टाइप कर देता हूँ। आप बढ़िया सा कोई टाइटल रखिएगा, लेकिन जो मैं लिख रहा हूं वो कॉपी मत कीजिएगा। अब देखिए मैं यहाँ टाइप कर देता हूं I will create World class Instagram story for you, ठीक है दोस्तों, ठीक है। तो ये मैंने लिख दिया, आप चाहें तो 80 कैरेक्टर्स तक यहाँ पर टाइटल डाल सकते हैं, कम से कम 46, ज़्यादा से ज़्यादा 80 कैरेक्टर। आप जैसे जैसे टाइप करेंगे ये यहाँ नीचे चेंज होता जाता है, ठीक है। उसके नीचे आएंगे तो कैटेगरी, यानी हमारा ये जो विज्ञापन गिग या इश्तिहार है ये Fiverr freelancing site के ऊपर किस कैटेगरी में डलेगा वो हम यहाँ से चूज करेंगे। देखिए जहां नीचे लिखा हुआ है ग्राफिक्स एंड डिजाइन सबसे नीचे, ठीक है। आप जैसे ही टाइटल में इंस्टाग्राम स्टोरीज लिखेंगे, ठीक है, तो ये कैटेगरी अपने आप सजेस्ट कर देता है दोस्तों, ठीक है। तो ऊपर से तीसरी कैटेगरी आएगी, ये आपने चूज कर लेनी है, ठीक है। और उसके बाद जो सब कैटेगरी है ये ऑटोमेटिकली आ गई सोशल मीडिया डिजाइन, इसको एज इट इज छोड़ दीजिए। उसके बाद नीचे आइए सर्विस टाइप, ठीक है, रिकमेंडेड है, ये डालनी चाहिए, ये कौन सी डालनी है मैं आपको रिकमेंड करके बता देता हूं। अब देखिए जहां लिखा हुआ है सोशल पोस्ट एंड बैनर्स, ये सिलेक्ट कर लीजिए, ठीक है। आप कोई और भी सिलेक्ट कर सकते हैं, ये बेस्ट रहेगी, ठीक है। उसके बाद जो गिग मेटा डेटा है, देखिए वो इतने सारे आ गए, ठीक है। Select the platform for which you will create the post banner designs, ठीक है। अब हम फिलहाल आज इंस्टाग्राम स्टोरीज बनाकर पैसा कमाने आए हैं, तो हमने ये इंस्टाग्राम का चूज कर लिया। आप में से कईयों के दिमाग में आएगा जी हम तो कुछ फेसबुक में भी कर सकते हैं, लिंक्डइन के लिए भी कर सकते हैं, डिजाइनिंग ही तो करनी है जरूर, लेकिन उसके लिए विज्ञापन दूसरा बनाइएगा। आज हम विज्ञापन बनाकर डाल रहे हैं इंस्टाग्राम स्टोरीज के लिए सिर्फ, ठीक है। अगर हम बहुत सारे चूज कर लेंगे प्लेटफॉर्म तो उससे ये आपका जो विज्ञापन है वो उतना अट्रैक्टिव नहीं बनेगा, ठीक है दोस्तों। आज क्योंकि सिर्फ इंस्टाग्राम स्टोरी है तो इंस्टाग्राम ले लीजिए। उसके बाद नीचे आएंगे, अब देखिए यहाँ पर हमें टैग्स डालने हैं। टैग्स से क्या होता है कि जो आपका क्लाइंट है जब वो Fiverr freelancing site पर आएगा और ढूंढेगा उन प्रोफेशनल्स को जो उसको इंस्टाग्राम स्टोरीज बनाकर दे सकते हैं, तो वो कौन से टैग्स यूज करेगा, ठीक है, वो हम सोच कर, ठीक है, यहाँ पर पहले से ही डाल दें तो हमारा विज्ञापन उसे सबसे पहले दिख जाएगा दोस्तों, ठीक है। अब मैं वो आपको यहाँ दिखा देता हूँ। सबसे पहले मैंने डाला इंस्टाग्राम स्टोरीज। अब देखिए मैं जैसे ही एंटर करूंगा, ये जो मैंने टाइप किया है ये एक टैग में कन्वर्ट हो जाता है। देखिए आप समझ गए दोस्तों। तो इसी तरह से मैं अब अगला टाइप करूंगा सिर्फ इंस्टाग्राम, तो देखिए दूसरा टैग बन गया, ठीक है। तो इस तरह से आप पांच टैग्स डाल सकते हैं, मैंने दो ही डाले हैं, ठीक है। सेव एंड कंटिन्यू पे क्लिक कर देंगे। अब देखिए दोस्तों, जैसे ही मैंने सेव पर क्लिक किया तो ये दिखा रहा है कि मैंने कुछ मिस कर दिया है, mandatory meta data is missing platforms, ठीक है। तो इसमें ये लैंग्वेज मैंने मिस कर दिया है, ठीक है। मैं लैंग्वेज पर क्लिक करूंगा कि जो हम ये अपना विज्ञापन डाल रहे हैं वो किस भाषा में डाल रहे हैं, तो ये भाषा हम इंग्लिश रखेंगे क्योंकि इंग्लिश ज़्यादातर लोग पसंद करते हैं और पढ़ते हैं, ठीक है। तो मैंने ये इंग्लिश चूज़ कर लिया, ओके। और उसके बाद यहाँ पर मैंने अब दोबारा से सेव एंड कंटिन्यू पर क्लिक कर दिया। इस बार हमारा ये एक्सेप्ट हो गया दोस्तों। अब दोस्तों हम अपने इस विज्ञापन में ये डालेंगे कि instagram story बनाकर देने के लिए हम क्लाइंट से पैसे कितने लेंगे, हमारे कितने अलग-अलग तरह के पैकेजेस हैं। हम यहाँ तीन पैकेजेस डाल सकते हैं दोस्तों। जहाँ ऊपर तीन पैकेजेस लिखा है, अगर मैं यहाँ पर क्लिक करता हूँ जहाँ ये बटन है तो ये ऑन हो जाता है, ठीक है। जैसे ये ऑन हो गया, ग्रीन हो गया और नीचे ये तीन पैकेजेस अलग-अलग खुल गए। ये हमारे विज्ञापन में दिखते हैं, ठीक है। यानी कि हम instagram story बनाकर जब कस्टमर को देंगे तो हम क्या प्राइस लेंगे, तो हम ये तीन पैकेजेस रखे हुए हैं, बेसिक, स्टैंडर्ड और प्रीमियम। सबसे सस्ता, थोड़ा उससे महंगा और उससे सबसे महंगा, ठीक है। तो ये कैसे बनाने मैं आपको दिखा देता हूं। आप चाहें तो इसी तरह के या इससे थोड़े से मिलते जुलते या बिल्कुल अलग बना सकते हैं। अब मैं यहाँ पर आपको डाल के दिखा देता हूँ। पैकेज का नाम रखना है, नेम ऑफ योर पैकेज, मैंने नाम रख दिया बेसिक पैकेज। देखिए हमसे पूछ रहा है describe the details of your offering, ठीक है। अब मैं यहाँ लिख देता हूं इंस्टाग्राम फोटो, ठीक है, सिर्फ इतना लिख रहा हूं, ठीक है। और उसके बाद नीचे आएंगे डिलीवरी टाइम, आप चाहें तो एक दो दिन, चार दिन, पांच दिन, जितना भी समय ले सकते हैं। आप एक ही दिन का समय रखें क्योंकि बहुत आसान है दोस्तों। मैं इसी वीडियो में आपको एक्चुअली instagram story की फोटो और वीडियो दोनों बनाकर दिखाऊंगा, एक नहीं तीन अलग-अलग वेबसाइटों पे आपके मोबाइल फ़ोन पर ही, ठीक है। बहुत आराम से बनती है और बहुत जल्दी बनती है। One day delivery time, number of post, यानी आप कितनी इंस्टाग्राम फोटोज देंगे, जी एक देंगे, ठीक है। हम जो बाकी पैकेज है उसमें ज़्यादा देंगे, ठीक है। अभी फिलहाल हम बेसिक बना रहे हैं। उसके बाद नीचे आएंगे रिविजन्स, एक बार रिवीजन कर देंगे, यानी अगर आपको नहीं पसंद आई तो एक बार आ, हम दोबारा से आपको चेंज करके दिखा देंगे, ठीक है। उसके बाद सबसे नीचे है प्राइस। अब देखिए बेसिक पैकेज में हम प्राइस पाँच, दस, पंद्रह, बीस जितना मर्जी डॉलर्स रख सकते हैं, एक हज़ार डॉलर तक, लेकिन सबसे कम रखें पाँच यूएस डॉलर तो ज़्यादा अच्छा है बेसिक पैकेज में, ठीक है। स्टैंडर्ड और प्रीमियम में हम ज़्यादा रखेंगे, ठीक है। अब मैं आपको बना के दिखाता हूँ स्टैंडर्ड पैकेज। इसका नाम है स्टैंडर्ड पैकेज। आप बढ़िया कैची सा नाम रखिएगा दोस्तों, ये तो मैं आपको जल्दी जल्दी बना के दिखा रहा हूँ, ठीक है। उसके बाद इंस्टाग्राम फोटो भी देंगे हम और एक इंस्टाग्राम वीडियो भी देंगे, फोटो प्लस instagram वीडियो, ठीक है। बहुत आसान है दोस्तों बनाना इंस्टाग्राम वीडियो। मैं अभी आपको बना के दिखाऊंगा, बहुत ही बढ़िया बनता है। आज से पहले कभी नहीं बनाया तो भी बना लेंगे, अपने मोबाइल फोन से बनाएंगे, चाहे कितना भी पुराना मोबाइल फोन हो, ठीक है। और फ्री में बनता है। और डिलीवरी टाइम वही एक दिन, ठीक है। नंबर ऑफ पोस्ट टू, ठीक है। और उसके बाद नीचे रिविजन्स दो बार कर देंगे, यानी सपोज हमने कोई चीज बना कर दी, पसंद नहीं आई क्लाइंट को, तो दो बार वो हमसे उनमें चेंजेस करवा सकता है। इसका जो हम रेट रखेंगे वो हम रखेंगे पंद्रह डॉलर, ठीक है दोस्तों, ठीक है। उसके बाद तीसरा है, आप रेट कुछ भी रख सकते हैं, आपकी चॉइस है। ये नहीं है कि मैं आपको ये कह रहा हूं पंद्रह डॉलर रखिए, आप पांच सौ डॉलर रख लीजिए, आपकी मर्जी है। उसके बाद अगला है प्रीमियम, इसका मैं नाम रख देता हूं प्रीमियम पैकेज। उसके बाद नीचे आते हैं तो लिखा हुआ है कि डिस्क्राइब द डिटेल्स। अब देखिए यहां पर भी मैं लिख देता हूं Instagram photo and Instagram video, ठीक है। और उसके बाद डिलीवरी टाइम वही एक दिन, ठीक है।
और नंबर ऑफ पोस्ट हम ये कर देंगे पाँच, ठीक है। यानी कि हम अप्रॉक्सीमेटली दो तीन इंस्टाग्राम फोटोज और दो तीन इंस्टाग्राम वीडियोस बनाकर दे सकते हैं प्रीमियम पैकेज में। इसमें रेट ज़्यादा रखेंगे हम, ठीक है। और उसके बाद रिविजन्स दो, दो रिविजन्स बहुत हैं दोस्तों। और उसके बाद जो हम रेट रखेंगे वो हम रखेंगे पच्चीस डॉलर, वो आपकी चॉइस है, आप कितना रखना चाहें। तो मेरा मतलब कहने का ये था कि इस तरह से हमने ये अपने रेट के पैकेजेस बनाकर अपने इस विज्ञापन में डालने हैं। अब ये पैकेजेस या रेट हमारे विज्ञापन में एक्चुअली दिखते कैसे हैं वो मैं आपको दिखाऊंगा। ये जब विज्ञापन पूरा बन जाएगा, Fiverr साइट के ऊपर आपकी आंखों के सामने पब्लिश हो जाएगा, कोई भी व्यक्ति पूरी दुनिया में देख सकेगा और फ्री में बनता है ये आ, हमारा विज्ञापन या एडवर्टीजमेंट। तो उसमें ये पैकेजेस कहाँ देखेंगे वो भी मैं आपको दिखाऊंगा, आप चिंता मत कीजिए। उसके बाद नीचे आएंगे तो हम यहाँ पर अपनी एक्स्ट्रा सर्विसेज ऐड कर सकते हैं, आप समय लेकर ये ऐड कर लीजिएगा, जरूरी नहीं है, ठीक है। उसके बाद सेव एंड कंटिन्यू पे क्लिक कर देंगे। अब देखिए दोस्तों, हमारे विज्ञापन में हम अपना एक डिस्क्रिप्शन डालेंगे। मैं यहाँ पर कुछ टाइप कर रहा हूँ। डिस्क्रिप्शन का मतलब ये होता है जो भी हमारे विज्ञापन को देखेगा उसमें कुछ ना कुछ लिखा होना चाहिए ना हमारे बारे में, ठीक है। आप कोई भी विज्ञापन कहीं पर भी देखते हैं, अगर ऑनलाइन देखते हैं या न्यूज़पेपर में या मैगजीन में, तो कुछ तो लिखा होता है, कोई बॉडी होती है उस विज्ञापन की, ठीक है। लेकिन मैं जो यहाँ लिख रहा हूँ वो आप कॉपी मत कीजिएगा, ठीक है। आ, मैं सिर्फ आपको आइडिया दे रहा हूँ, इससे मिलता जुलता लिख सकते हैं, लेकिन एग्जैक्ट कॉपी पेस्ट मत कीजिएगा। अब देखिए दोस्तों, यहाँ में कम से कम हंड्रेड करेक्टर्स लिखने हैं, कम और ज़्यादा से ज़्यादा बारह सौ। आप इसमें बहुत कुछ लिख सकते हैं दोस्तों। जितना ज़्यादा बढ़ा चढ़ा कर लिखेंगे उतना ज़्यादा काम मिलने के चांसेस होंगे। ये मार्केटिंग का पहला असूल है। कोई भी किताब उठाकर किसी भी दुनिया के राइटर की पढ़ के देख लीजिए, जब तक आप अपनी कैपेबिलिटीज़ के बारे में बढ़ा चढ़ाकर नहीं लिखेंगे आपको काम नहीं मिलेगा दोस्तों, ठीक है। चाहे वो छोटे से छोटा व्यापारी हो, बड़े से बड़ा हो, वो जो करने में कैपेबल होता है उसका बीस गुना बढ़ा चढ़ाकर लिखता है, बताता है, तब जाकर काम मिलता है दोस्तों, ठीक है। तो यहाँ पर खूब बढ़ा चढ़ाकर लिखिएगा कि ये भी कर देंगे, वो भी कर देंगे, इससे ज़्यादा अच्छा काम नहीं मिलेगा, कुछ भी, ठीक है। उसके बाद नीचे आएंगे तो आप फ्रीक्वेंटली आस्क्ड क्वेश्चंस में ये अंदाज़ा लगाकर कि कस्टमर के दिमाग में क्या-क्या सवाल आएंगे, ठीक है। आपका विज्ञापन देखने के बाद वो पहले सवाल लिखकर उनके जवाब भी पहले लिख दीजिए, ठीक है। इससे आपका विज्ञापन ज़्यादा अट्रैक्टिव हो जाता है। ज़रूरी नहीं है, मैं फिलहाल छोड़ रहा हूँ, आप चाहे तो यहाँ कर लीजिएगा ऐड एफ पे जाके, ठीक है। सेव एंड कंटिन्यू पे क्लिक कर देंगे। अब दोस्तों हम ये सोचते हैं कि क्लाइंट से आपकी डील हो गई, ठीक है, क्लाइंट आपसे काम करवाना चाह रहा है, रेट फिक्स हो गए, ठीक है, वो आपसे काम करवा के आपको पेमेंट करना चाह रहा है, ठीक है। अब काम शुरू करने से पहले आपको क्लाइंट से क्या-क्या चाहिए, कुछ तो चाहिए तभी तो काम शुरू करेंगे आप। अब वो क्या चाहिए ये हम विज्ञापन में ही लिख देते हैं। देखिए यूरोप और अमेरिका में यही सिस्टम है, विज्ञापन में ही सब लिख दो ताकि क्लाइंट तभी आपसे कॉन्ट्रैक्ट करे, ताकि अगर वो आपकी इन डिमांड्स को पूरा कर सकता हो, ठीक है। अब वो क्या है वो यहाँ पर हम ऐड अ न्यू क्वेश्चन पर जाएंगे, क्लिक करेंगे। अब देखिए यहाँ लिखा हुआ है what do you need from your buyer to get the order started, यानी कि जब काम मिल गया तो हमें क्या चाहिए। अब मैं वो यहाँ टाइप करूंगा। अब देखिए जब भी हमें क्लाइंट से काम चाहिए तो हमें सबसे पहले चाहिए fifty percent advance of order value, ठीक है दोस्तों। अब देखिए यहाँ पर हमें सबसे पहले चाहिए fifty percent of order value, जो भी रेट हमारे और क्लाइंट के बीच में डिसाइड हुआ है हमें उसका 50% एडवांस चाहिए, उसके बाद हम काम शुरू करेंगे, ठीक है। अब हम इसको ऐड कर देंगे, तो ये पहला ऐड हो गया। दूसरी क्या चीज चाहिए, ऐड ए न्यू क्वेश्चन, यहाँ क्लिक करेंगे। अब यहाँ पर टाइप करेंगे photos and videos of client, ठीक है। यानी कि हम क्लाइंट के लिए instagram story तभी बना सकेंगे ना अगर वो वो फोटोज और वीडियोस हमें प्रोवाइड कराएगा जिनके जरिए, जिनको मिलाकर हमने एक सुंदर सी instagram story बनानी है क्लाइंट के लिए, ठीक है। आपको मैंने जैसे पहले बताया, मैं अभी आपको इसी वीडियो में सिखाने जा रहा हूं एक नहीं तीन अलग-अलग वेबसाइट से कि फ्री में बहुत बढ़िया instagram story कैसे बनती है दोस्तों, ठीक है। तो वो आप चिंता मत कीजिए, फिलहाल हम अपना विज्ञापन बना रहे हैं, ठीक है। अब उसके बाद ऐड पर क्लिक कर देंगे। आप इस तरह से और भी चीज़ें ऐड कर सकते हैं अगर आपको क्लाइंट से वो चाहिए, ठीक है। अभी फिलहाल मैं सेव एंड कंटिन्यू पे क्लिक कर दूंगा। अब देखिए दोस्तों, हमारा ये विज्ञापन उस स्टेज पर पहुंच चुका जहां हमने अपने कुछ काम के सैंपल अपलोड करने हैं, डालने हैं अपने विज्ञापन में। यानी कि हम किस तरह की instagram story, फोटोग्राफ या वीडियो बनाकर दे सकते हैं, इसके सैंपल्स हमारे विज्ञापन, एडवर्टीजमेंट या इश्तिहार में ही हम डाल देंगे ताकि क्लाइंट देख ले भैया ये ये क्वालिटी देंगे, ठीक है। और अब वो कैसे देंगे वो अब मैं आपको बनाकर दिखाऊंगा अब इस स्टेज के ऊपर, ठीक है। जैसा आपको बताता आ रहा हूं इतनी देर से, एक नहीं तीन अलग-अलग साइटों पे ले जाकर आपको बनाकर दिखाऊंगा फ्री में। बहुत बढ़िया instagram story कैसे बनानी है, फोटो और वीडियो दोनों, ठीक है। और वो बनाने के बाद हम वापस आएंगे और यहाँ पर डालेंगे अपने विज्ञापन में जो हमने लाइव बनाई आपकी आंखों के सामने, ठीक है। आप भी डाल सकेंगे और फिर ये हम लाइव कर देंगे fiverr dot com पे। तो चलिए अब हम instagram story डिजाइन करना सीखते हैं। देखिए, सबसे पहले एक बहुत ही बढ़िया अमेजिंग 100% फ्री साइट है जो आपके लैपटॉप और मोबाइल दोनों पर चलती है, वो है canva। आप में से काफी लोगों ने canva के बारे में सुना होगा, शायद इस्तेमाल भी किया हो। आज की डेट में बहुत सारे लोग canva का इस्तेमाल करते हैं डिजाइनिंग के लिए, लेकिन instagram story डिजाइनिंग करने का काम भी canva पर होता है और बहुत बढ़िया वर्ल्ड क्लास होता है। ये ज्यादातर लोगों को पता ही नहीं है। मैं आज के इस वीडियो में आपको ये सिखाने जा रहा हूं, ठीक है। हम canva के ऊपर दो, एक नहीं दो बहुत बढ़िया instagram story के वीडियोस डिजाइन करने जा रहे हैं आपकी आंखों के सामने, ठीक है। तो दोस्तों ये तो मेरे लैपटॉप पर खुला canva। अब आप देखेंगे मेरा मोबाइल फोन आपकी आंखों के सामने आ चुका है। canva की वही साइट आपकी आंखों के सामने खुली है जो अभी मैंने आपको लैपटॉप पर दिखाई थी। एक मिनट में रजिस्ट्रेशन होता है, वो रजिस्ट्रेशन आप कर लीजिएगा। canva डिजाइनिंग साइट का एक लिंक मैंने इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में लिख दिया है। अपने लैपटॉप से या मोबाइल से जैसे ही आप क्लिक करेंगे ये आपके लैपटॉप और मोबाइल दोनों पर खुल जाती है। तो दोस्तों आज के वीडियो में मैं एक instagram story का वीडियो आपको अपने लैपटॉप पर डिजाइन करके दिखाऊंगा और दूसरा instagram story का वीडियो अपने मोबाइल फोन पर डिजाइन करके दिखाऊंगा, ठीक है। तो पहले मैं आपको अपने लैपटॉप पर दिखाता हूं, ठीक है, और उसके बाद मोबाइल पर वापस लौटेंगे। तो मैं अभी मोबाइल फोन आपके सामने से हटा देता हूं। तो देखिए दोस्तों, अब मेरा ये लैपटॉप आ गया। अब हम जल्दी से बहुत बढ़िया प्रोफेशनल instagram story डिज़ाइन करके देखते हैं और सीखते हैं। सबसे पहले ये साइन अप पर क्लिक कर देंगे, साइन अप विद गूगल। मैंने कोई एक ईमेल आईडी चूज कर ली। अब देखिए दोस्तों, यहां पर हमसे ये पूछ रहा है what will you be using Canva for. मैं ये सजेस्ट करूंगा ये बिजनेस वगैरह चूज मत कीजिएगा, एज ए पर्सनल यूज कर लीजिएगा, ठीक है, ये बेटर रहेगा, ठीक है। अब मैंने ये पर्सनल चूज कर लिया। अब देखिए यहां पर ये हमसे एक रिक्वेस्ट कर रहा है कि हम कैनवा का प्रोफेशनल वर्जन ले लें। ये हमें नहीं लेना है दोस्तों। आप मेरे वीडियोस देखते हैं बिना एक पैसा खर्च किए कमाई करने के लिए, ठीक है। मैं आपको पेड वाले तरीकों से बचाकर ले जाता हूं, ठीक है। मे बी लेटर पर क्लिक कर देना, गलती से भी यहां क्लिक मत कर देना, क्योंकि 30 दिनों बाद फिर पेमेंट वाला ऑप्शन आ सकता है। मैंने वो देख लिया है, कैनवा का प्रो वर्जन कोई बहुत ज़्यादा बेटर नहीं है। आप इसका जो पर्सनल फ्री वाला वर्जन है इस्तेमाल करके इंस्टाग्राम स्टोरीज बहुत बढ़िया डिज़ाइन कर सकते हैं, वीडियो बना सकते हैं। वो मैं अभी आपको बनाकर दिखाऊंगा फ्री वाले में ही, ठीक है। तो ये मे बी लेटर पर कर दीजिए। अब देखिए यहाँ पर सबसे ऊपर लिखा हुआ है स्टार्ट योर फर्स्ट डिजाइन, ठीक है। यहाँ सर्च बार में मैं टाइप करूंगा इंस्टाग्राम स्टोरी, देखिए सबसे ऊपर आ गया। ओके, इंस्टाग्राम स्टोरी मैंने सिलेक्ट कर ली। अब देखिए कैनवा डिजाइनिंग साइट ने जो इंस्टाग्राम स्टोरी का साइज है वो ऑटोमेटिकली चूज कर लिया है। ये जो साइज है ये इंस्टाग्राम स्टोरी का साइज होता है, ठीक है, हमें साइज की आवश्यकता ही नहीं है। अब दोस्तों मैं आपको दिखाता हूं कि कैनवा डिजाइनिंग साइट पर world class professional Instagram story कैसे बनती है। देखिए यहां पर कितने सारे फीचर्स हैं, टेम्पलेट्स मिलते हैं, रेडीमेड वीडियोस भी मिलते हैं जिनका हम इस्तेमाल कर सकते हैं। सब फ्री ऑफ कॉस्ट होता है और सब कॉपीराइट फ्री होता है, जिनका इस्तेमाल करके और क्लाइंट के द्वारा प्रोवाइड किए गए फोटोग्राफ्स और वीडियोस को इस्तेमाल करके हम एक बहुत ही बढ़िया इंटरेस्टिंग इंस्टाग्राम स्टोरी का वीडियो बना सकते हैं और क्लाइंट को दे सकते हैं ईमेल से, और उसके बाद वो हमें पे कर देता है, ठीक है। अब मैं आपको इंस्टाग्राम स्टोरी का वीडियो बनाकर दिखाता हूं। इसमें मैं कुछ अपने फोटोग्राफ्स और कुछ वीडियोस इस्तेमाल करूंगा जो कॉपीराइट फ्री कैनवा के जरिए मुझे प्रोवाइड किए जाएंगे। मैं आपको दिखाऊंगा कहां पर वो मिलते हैं। अब आप देखिए दोस्तों, कैनवा कितनी बढ़िया साइट है। इसने इंस्टाग्राम स्टोरी के कितने सारे टेम्पलेट्स यानी कि रेडीमेड डिजाइन्स और वीडियोस पहले से बनाकर डाल रखे हैं, जिन्हें हम क्लाइंट के द्वारा दिए गए फोटोज और वीडियो में मिक्स करके एक वर्ल्ड क्लास इंस्टाग्राम स्टोरी का वीडियो बना सकते हैं। वो मैं अभी आपको बनाकर दिखाऊंगा। सबसे पहले मैं आपको दिखाता हूं, देखिए कितनी कैटेगरीज हैं। इंस्टाग्राम स्टोरी की एक कैटेगरी है कोरोना वायरस, ठीक है। सपोज क्लाइंट ये कहता है भैया मैं आपको फोटोग्राफ्स और कुछ अपने वीडियोस भेज रहा हूं, इसकी जो थीम रखना वो रखना कोरोना वायरस के ऊपर, ठीक है। तो उससे रिलेटेड देखिए कितने सारे यहाँ पर वीडियोस और टेम्पलेट्स हैं, ठीक है। अब देखिए ये दो टेम्पलेट्स हैं, ये वीडियो जहां ये वीडियो का साइन बना है, अगर मुझे सारे देखने हैं तो मैं यहाँ से देख सकता हूँ, मैं आपको दिखाता हूँ। ये देखिए, ठीक है। अब ये देखिए इस तरह से भी खुल गई है। अब देखिए जहां पर ये प्रो लिखा है ये आपने नहीं लेना है, ठीक है, क्योंकि जो ये प्रो वाला है ये पेड है, फाइन। जो फ्री वाले हैं वो ले लेने हैं, ठीक है, आप समझ गए। जो फ्री वाले हैं सिर्फ आपने वही लेने हैं। अब देखिए मैं यहां से ऊपर से क्लोज कर दूंगा तो देखिए फिर वहीं पहुंच गए, कोरोना वायरस instagram story. तो यहां से हमने जाके देख लिया। अब उसके नीचे आते हैं तो हैलोवीन instagram story. हैलोवीन एक बहुत ही बड़ा त्योहार है यूरोप और अमेरिका में, ठीक है, तो उसके ऊपर बहुत सारी instagram story की डिमांड आ सकती है, ठीक है दोस्तों, और वो आने वाला है, तो वो भी आपको काफ़ी यहाँ से मिलेंगे। ये देखिए सब फ्री हैं, ठीक है, फ्री वाले ही लेने हैं दोस्तों, पेड वाले नहीं लेने हैं, ठीक है। और नीचे आएंगे न्यूज रूम instagram story, ये एक टाइटल है, दिस और that instagram story. तो बहुत सारे यहाँ पर कैटेगरीज हैं, आप देखेंगे बहुत सारी कैटेगरीज हैं और इन सब में वीडियोस भी हैं, ये देखिए, और सिर्फ फोटोग्राफ्स भी हैं, सब फ्री हैं, कॉपीराइट फ्री हैं 100%। तो क्लाइंट आपको थीम देगा, ये इनफैक्ट आप उससे पूछेंगे भाई मैं आपके लिए instagram story एक बनाने जा रहा हूँ, उसका वीडियो, तो किस तरह की थीम चाहिए, आप उसको सजेस्ट कर सकते हैं यहाँ से थीम, ठीक है। इनकी एक लिस्ट बना लीजिए थीम्स की और उसको सजेस्ट कर दीजिए, अपने गिग में ही डाल दीजिए, विज्ञापन में, देखो इतने सारे थीम पर मैं बना के दे दूंगा, ठीक है दोस्तों। तो अब हम यहां से एक पर्टिकुलर थीम चूज करके उस पर एक वीडियो बनाते हैं। अब आप देखिए दोस्तों, मैं आपको दिखाने के लिए एक थीम चूज करता हूं, natural scrap book Instagram story, ठीक है, फाइन, एक थीम है। अब मैं यहां पर इस थीम का एक टेम्पलेट सेलेक्ट कर लेता हूं। देखिए मैंने जैसे ही इस पर क्लिक किया, ये देखिए यहां पर आ गया, ये देख सकते हैं आप। ये जो हिस्सा है यहां पर हम तैयार करेंगे अपने instagram story की वीडियो को, ठीक है। हम जो भी यहां पर क्लिक करेंगे वो यहां आ जाएगा। अब यहां पर हम एडिट करेंगे। अब देखिए यहां पर सबसे पहले हम जो क्लाइंट से वीडियोस मिली हैं, ठीक है, क्योंकि क्लाइंट अपनी वीडियोस देगा, ठीक है, कि भी आप मेरे instagram story वीडियो में ये मेरे वीडियोस डाल दीजिए, वो हम इस टेम्पलेट में अब डालेंगे। वो कैसे, मैं आपको डाल के दिखाता हूं। अब देखिए अपलोड्स पर जाएंगे, ठीक है, तो जो क्लाइंट से हमें वीडियो मिले हैं वो हम canva में कैसे लाएंगे इस साइट पे, वो मैं आपको दिखाता हूं। अपलोड्स पे जाएंगे, वीडियोस पे जाएंगे, अपलोड मीडिया पे जाएंगे, डिवाइस पे जाएंगे। अगर आप अपने मोबाइल पर खोलेंगे तो उस डिवाइस पे, अगर आप अपने लैपटॉप पर खोल रहे हैं तो उस डिवाइस पर, ठीक है। तो ये अपने आप डिवाइस चूज कर लेगा, तो मैं डिवाइस पर क्लिक कर देता हूं। अब जहां पर भी क्लाइंट का वीडियो आपने सेव कर रखा है, मैंने डेस्कटॉप पर कर रखा है तो मैं डेस्कटॉप पर क्लिक कर दिया। अब यहां से मैं ये सोच के चलता हूं कि क्लाइंट से मुझे ये दो तीन वीडियो मिले हैं, ठीक है। अब मैं इन वीडियोस को canva वेबसाइट के ऊपर ले आऊंगा और इस अपनी टेम्पलेट के अंदर डालूंगा आसान भाषा में, ठीक है। अब वो करके कैसे करना है मैं आपको दिखाता हूं। अब मैं इन तीनों को सिलेक्ट कर लूंगा, ठीक है, ओपन करूंगा, तो ये देखिए यहाँ अपलोड होना शुरू हो जाएगा। अब आप देखेंगे दोस्तों ये यहाँ पर अपलोड होना शुरू हो गया है, ठीक है। जब ये नीला वाला हिस्सा पूरा ऊपर तक चला जाएगा, इसका मतलब ये है कि ये तीनों वीडियो मेरे अपलोड हो गए। क्योंकि मेरा इंटरनेट कनेक्शन बहुत फास्ट है तो इसलिए जल्दी जल्दी दिख रहा है। आपके पास इंटरनेट कनेक्शन की स्पीड के हिसाब से ये अपलोड की स्पीड आपको यहाँ दिखेगी, ठीक है। तो जब ये पूरा हो जाएगा, जब ये एक वाटर सा हिलना बंद हो जाएगा, तो यानी कि ये अपलोड हो चुके हैं। अब दोस्तों ये हमारे तीनों वीडियोस यहाँ पर अपलोड हो चुके हैं, ठीक है। मैं आपकी जानकारी के लिए बीच में काट के बता दूं दोस्तों कि अभी मैं आपको जो instagram story का वीडियो बनाना सिखा रहा हूं canva वेबसाइट के ऊपर, वो लैपटॉप पर दिखा रहा हूं, ठीक है। canva वेबसाइट के ऊपर instagram story का वीडियो बनाने का तरीका लैपटॉप पर अलग है, मोबाइल पर अलग है दोस्तों, ठीक है। अभी मैं आपको इसी तरह का एक instagram story का वीडियो अपने मोबाइल फोन पर भी पूरा अच्छी तरह से बिना स्टेप कोई स्किप किए डिजाइन करके दिखाऊंगा। दोनों अलग-अलग तरीके से होते हैं दोस्तों, तो बिना स्किप किए पूरा वीडियो देखिएगा, ठीक है। अब देखिए दोस्तों ये तीन वीडियो हमारे पास आ गए। लेट से हमें क्लाइंट ने ऐसे अपने तीन वीडियोस दिए जो किसी फंक्शन के हैं या किसी गैदरिंग के हैं, ठीक है। अब हम इनमें से ऊपर के दो वीडियो यहां इस टेम्पलेट में एक वीडियो यहां डाल देंगे, एक यहां डाल देंगे, ठीक है। और जो तीसरा वीडियो है ये हम बैकग्राउंड में डाल देंगे, तो तीनों चलेंगे। क्योंकि देखिए मैं आपकी जानकारी के लिए बता दूं, instagram story वीडियो की जो लेंथ या लंबाई अलाउड है इंस्टाग्राम के ऊपर वो सिर्फ 15 सेकंड है, 15 सेकंड्स। यानी हमारा ये instagram story का वीडियो सिर्फ 15 सेकंड का होगा दोस्तों। वो लेंथ कैसे घटानी है या बढ़ानी है वो भी मैं अभी आपको दिखाऊंगा, ठीक है। अभी मैं आपको ये दिखा रहा हूं कि क्लाइंट के द्वारा प्रोवाइड किए गए वीडियोस को इस टेम्पलेट में कैसे डालना है। आप एक टेम्पलेट में डालना सीख जाएंगे तो बाकी टेम्पलेट्स में भी डाल लेंगे, समझ गए आप। बहुत आसान है, आपने आज से पहले नहीं किया तो भी आप कर पाएंगे, मेरी गारंटी, आप देखते जाइए। अब मैं ये ऊपर के दो वीडियोस यहां डालूंगा इन दो फोटोज की जगह, ठीक है। अब देखिए दोस्तों ये करना कैसे है, आप गौर से देखिएगा। मैं अपने माउस का कर्सर इस वीडियो के ऊपर ले गया जो मैं सोच के चलता हूं क्लाइंट ने दिया है, और मैंने यहां पर अपने माउस के लेफ्ट क्लिक पर दबा दिया और उंगली नहीं हटानी है, और उसके बाद इसको यहां से ड्रैग करना है। अब देखिए यानी मैं इसको खींचकर बिना उंगली हटाए ला रहा हूं और मैंने ये ऊपर डालना है, ये डाल दिया, ये ऐसे डल गया। अब ये वहां यहां वाला वीडियो जो था वो यहां चलना शुरू हो गया। ये क्लाइंट का वीडियो है, मैं ये समझ के चल रहा हूं। अब इसकी अब हम सेटिंग करेंगे, ठीक है, वो मैं आपको करके दिखाता हूं। अब मैं इस वीडियो के ऊपर, ठीक है, डबल क्लिक कर दूंगा तो देखिए ये विंडो बड़ी हो गई, ठीक है। अब आप देखिए दोस्तों इस वीडियो में वो पोर्शन या वो हिस्से जो सबसे ज्यादा हैपनिंग है, जहां पर कुछ एक्टिविटी हो रही है, जैसे एक महिला डांस कर रही है, ठीक है, तो मैं अगर चाहूं तो इसको ये इस तरह से एडजस्ट कर सकता हूं, ठीक है, क्योंकि देखिए इसके अंदर जो विंडो है हमारी instagram story के अंदर ये छोटी है, ठीक है, तो हो सकता है कि वीडियो का वही हिस्सा यहां दिखता रहे जहां पर कुछ हो ही नहीं रहा है, ठीक है। तो ये हमने इस तरह से एडजस्ट कर देना है। उसके बाद मैं बाहर क्लिक करूंगा एक बार, तो ये यहाँ सेट हो गया। और उसके बाद मैं यहाँ क्लिक कर दूंगा तो ये मैं एक बार चलाकर देख भी सकता हूँ। ये देखिए, अब देख रहे हैं दोस्तों, तो यानी कि वीडियो का एक हिस्सा मैंने यहाँ पर हाईलाइट किया है क्योंकि ये स्पेस छोटा है। तो आप क्लाइंट से पूछ सकते हैं कि इस वीडियो में जो उसने हमें प्रोवाइड किया है कौन सा हिस्सा हाईलाइट करना है, तो उसी हिसाब से ये आगे पीछे आप वीडियो का हिस्सा हाईलाइट कर सकेंगे। ठीक है, अब ये जो दूसरा वाला आ, हमारा एक टेम्पलेट के अंदर एक फोटो है, यहाँ पर अब मैं दूसरा वीडियो डालूंगा। उसी तरह से इस वीडियो पर ले जाके माउस की जो लेफ्ट की है वो एक बार दबा दूंगा और इसको ड्रैग करके ले, ले आऊंगा और इस पर छोड़ दूंगा। देखिए यहाँ आ गया। ठीक है, अब देखिए ये यहाँ पर आ गया जो ये वाला वीडियो था। अब मैं चाहूँ तो इसको एज इट इज ही छोड़ सकता हूँ दोस्तों, लेकिन अगर क्लाइंट ये कहता है नहीं जी इसके अंदर मैं ये डांस करता हुआ दिख रहा हूँ या ये जो महिला है इनको हाईलाइट करना है, तो वो कैसे करना है, मैं इस पर डबल क्लिक कर दूंगा, ये खुल गया। अब मैं इसको आगे पीछे कर सकता हूँ, कौन सा हिस्सा ज्यादा दिखाना है। ठीक है, तो लेट से मैंने ये डांस करते हुए लोगों पर ही हाईलाइट कर दिया। क्लाइंट कहता है नहीं जी यहाँ दिखाइए क्योंकि मैं तो यहाँ खड़ा हूँ। ठीक है, तो वो आपने फिर उस हिसाब से उसको हाईलाइट कर देना है वीडियो में। आप समझ गए। तो मैंने ये यहाँ छोड़ दिया, बाहर क्लिक किया तो ये यहाँ सेट हो गया। अब मैं इसको चला के देख सकता हूँ। ठीक है दोस्तों, तो ये हमने दो वीडियो यहाँ पर लगा दिए जो क्लाइंट के थे, इस तरह से लगाने हैं। ठीक है, यानी कि एक ही instagram story में हमने क्लाइंट के दो वीडियो यहाँ सेट कर दिए और ये जो टेम्पलेट थी ये हमें canva ने फ्री में दी। अब जो तीसरा है ये हम बैकग्राउंड में चला देंगे, यानी कि 15 सेकंड की instagram story जो अलाउड है इंस्टाग्राम के जरिए, सिर्फ 15 सेकंड अलाउड है, उसमें हमने तीन क्लाइंट के वीडियो चला दिए सब 15-15 सेकंड के। ठीक है, यानी कि हमने गागर में सागर भर दिया। ठीक है, इसी चीज के तो पैसे मिल रहे हैं, आप समझ रहे हैं। क्लाइंट को ये थोड़ी पता है ये टेम्पलेट है। ठीक है, ये तो आपको पता है, मुझे पता है, मैं आपको बता रहा हूं। ठीक है, अब ये जो तीसरा हिस्सा है बैकग्राउंड, यहाँ तीसरा वीडियो हम डाल देते हैं। अब उसी तरह से इसको पकड़ेंगे और यहाँ ले आएंगे और लास्ट में डाल देंगे। अब आप देखेंगे दोस्तों ये जो तीसरी वीडियो है ये बैकग्राउंड में चल रही है। तो अब दोस्तों ये जो वीडियोस हमें क्लाइंट ने दिए हैं ये अलग अलग लेंथ के हैं। ये देखिए, ये एक मिनट दस सेकंड का है, ये सत्रह सेकंड का है, ये तीस सेकंड का है। ठीक है, अब क्लाइंट ने तो जो अपने वीडियोस दिए हैं वो वीडियोस दिए हैं, लेकिन जो instagram story में वीडियो डलता है वो पंद्रह सेकंड का अलाउड है। यानी अब हमें इन तीनों वीडियोस की लेंथ पंद्रह पंद्रह सेकंड की कर देनी है, तभी हम ये पूरा का पूरा instagram story का वीडियो क्लाइंट को भेजेंगे ईमेल से। ठीक है, अब वो कैसे करना मैं आपको करके दिखाता हूं। पहले हम किसी एक वीडियो को सिलेक्ट कर लेंगे, सबसे ऊपर वाला कर लिया मैंने। अब देखिए यहां पर ये एक सीजर का निशान आ रहा है और ये दिखा रहा है कि ये जो वीडियो है ये एक मिनट दस सेकंड का है। ठीक है, और है भी एक मिनट दस सेकंड का। अब हम इसको छोटा करेंगे। अब मैं इसी के ऊपर क्लिक कर दूंगा। अब देखिए हमें ये डिसाइड करना है कि हमारे इस एक मिनट और दस सेकंड के वीडियो में सबसे ज्यादा हैपनिंग या जहाँ पे बहुत बढ़िया एक्टिविटी दिखती है वो हिस्सा कौन सा है, या क्लाइंट से पूछ लेना है कि भैया आपने ये तीन वीडियो दिए हैं, इनमें से कौन-कौन से सबसे ज्यादा पसंद वाले आपके हिस्से हैं, ताकि मैं सिर्फ उन्हीं को अपने instagram story के वीडियो में डालूंगा। वो खुद बता देगा भाई ये इतने सेकंड से लेके इतने मिनट इतने सेकंड तक वाला हिस्सा काट के लगा देना, ठीक है। अब वो कैसे करना है मैं आपको यहां से करके दिखाता हूं। पहले तो हमने ये सिलेक्ट करना है कि हमने ये कौन सा हिस्सा रखना है, वो स्टार्ट कहां से होता है इस वीडियो में, ठीक है। अब वो हम यहां से डिसाइड करेंगे। देखिए यहां पर मैं आया तो देखिए ये एक, अ, पैरेलल एक लाइन बन गई, आपको दिख रहा होगा, दिख रहा है। अब मैं इसको यहां से ले जाना शुरू करूंगा। अब देखिए नीचे आपको दिख रहा है 2.1 मिली सेकेंड, 3 सेकेंड, 5 सेकेंड, ठीक है। तो ये क्लाइंट आपको बता देगा कि ये 1 मिनट 10 सेकेंड की वीडियो में आप 40 सेकेंड से लेके 55 सेकंड का हिस्सा रख लो, ठीक है। अब मैं वो देखिए यहाँ पे 40 सेकंड चूज कर लूंगा। बहुत आसान एडिटिंग है दोस्तों, इससे आप कुछ भी एडिट कर सकते हैं। अब देखिए यहाँ पे 40 के आगे ये 6 मिली सेकंड भी दिखाता है, ये इतना एक्यूरेट है 40, ठीक है। अब ये 40 पे आ गया और उसके बाद ये वहां से देखेंगे आप इधर से तो देखिए ये एक और पैरेलल लाइन आ गई। अब मैं यहां से लेना शुरू करूंगा, उसने कहा है 55 सेकंड, तो ये मैं आ गया, ये देखिए हो गया 45 सेकंड से लेके 55 सेकंड का वीडियो आ गया और ये यहां चलता हुआ भी दिख रहा है। देखिएगा आप ऊपर यहाँ पे ये लाइन चल रही है और नीचे ये 15 सेकंड का वीडियो आपको चलता हुआ भी दिखता है। ये क्लाइंट नहीं बताना है, ठीक है। अगर क्लाइंट आपको बोल दे भैया तुम देख लो कौन, कौन सा हिस्सा आपको बेस्ट लगता है तो आप देख लेना और वो हिस्सा इस तरह से चूज कर लेना है। उसके बाद ये डन पर क्लिक करेंगे तो हो गया काम। एक तरह से आप वीडियो एडिटिंग भी सीख गए। canva के ऊपर आप किसी भी वीडियो को इस तरह से एडिट भी कर सकते हैं दोस्तों, ठीक है। अब ये हमारा एक वीडियो हो गया। अब हम दूसरे वीडियो को इसी तरह से, अ, 15 सेकंड का बना देंगे। अब देखिए मैंने यहाँ क्लिक किया तो ऊपर आ गया 30 सेकंड, 30 सेकंड 3 मिली सेकंड, ठीक है। अब मैं इसी पर क्लिक कर दूंगा तो ये पूरी स्ट्रिप खुल गई, ठीक है। अब मैं ये अज्यूम करके चलता हूं कि यहां पर क्लाइंट ने मुझे कहा है कि भाई आप 15 से 30 सेकंड वाला हिस्सा ले लो। अब मैं यहां से मूव करूंगा 15 सेकंड पे, ठीक है, और यहां से मैं लूंगा 30 सेकंड वाला, ठीक है दोस्तों। अब मैं डन पे कर दिया तो ये मेरा वो वाला वीडियो यहां पर एडिट हो गया, यानी कि वो हमने 15 सेकंड का बना दिया, ठीक है। अब जो तीसरा वाला है वो यहां पर है, ठीक है, जो बैकग्राउंड में चल रहा है। अब मैं इसके ऊपर क्लिक करूंगा तो ये आ गया, ये दोस्तों 17 सेकंड का है, ठीक है। अब मैं इस पर क्लिक कर दूंगा तो इसको मैं यहां से रखूंगा, ये मैंने रखा यहां पर 16 सेकंड से और यहां पर मैंने यहां पर थोड़ा सा यहां पर लिया है, ठीक है, और डन कर दिया। तो हमारा ये तीसरा वीडियो भी अब 15 सेकंड का हो गया, ठीक है। यानी हमने इस instagram story के वीडियो में तीनों वीडियोस की लेंथ 15 सेकंड कर दी, जो कि अलाउड लिमिट है इंस्टाग्राम के ऊपर। अब देखिए दोस्तों, जब क्लाइंट आपको वीडियो भेजेगा तो डेफिनेटली उसके मोबाइल फोन में या कैमरा में जिसमें भी उसने वो वीडियो बनाया होगा उसमें पीछे की बैकग्राउंड वॉइसेस भी होंगी, ठीक है। अब उन्हें हमें तीनों वीडियोज में से हटाना है, ठीक है, क्योंकि अगर हम तीनों वीडियोज में बैकग्राउंड वॉइसेस या बोलते हुए लोगों की आवाजें अलाउ कर देंगे तो वो घिचपिच हो जाएगी, क्योंकि तीन अलग-अलग वीडियोस हैं। तो उन तीनों में से हमें आवाजों को हटाना है और बढ़िया सा एक कॉपीराइट फ्री म्यूजिक ऐड करके इसको डैशिंग बनाना है। उसके बाद इसमें स्पेशल इफेक्ट्स डालने हैं, तभी तो वो क्लाइंट हमें instagram story वीडियो के पैसे देगा, ठीक है। अब वो कैसे करना है मैं आपको दिखाता हूं। अब सबसे पहले ये एक वीडियो सेलेक्ट कर लेनी है हमने, जिसमें से हमने पहले बैकग्राउंड वॉइसेस हटानी है, ठीक है। सबसे पहले ये वाला वीडियो, अब देखिए ये जो साउंड का बटन दिख रहा है आपको, यहाँ क्लिक कर देंगे और ये जो साउंड है इसको हम अभी 100% है, घटा के जीरो कर देंगे, ठीक है, बस हो गया। इतना ही आसान है दोस्तों, ठीक है, इससे आसान तो कुछ हो ही नहीं सकता। अब दूसरा वीडियो सेलेक्ट करा, फिर साउंड पे क्लिक किया और इसकी साउंड भी खत्म कर दी, ठीक है, बाहर क्लिक किया खत्म। फिर तीसरे वीडियो पे क्लिक करेंगे, फिर साउंड पे जाएंगे, इसकी ऑडियो भी खत्म कर दी। अब ये तीनों जो वीडियोस हैं 10 सेकंड में इसकी बैकग्राउंड वॉइस हमने जीरो कर दी। अब इसमें धमाकेदार एक म्यूजिक डालना है जो canva हमें प्रोवाइड कराता है। बहुत सारे ऑप्शंस मिलते हैं, मैं आपको दिखाता हूं। कोई भी आप म्यूजिक चूज कर लीजिए और डाल दीजिए। अगर क्लाइंट आपको म्यूजिक भेजता है कोई अपना, ठीक है, तो वो भी आपको इसी तरह से भेजेगा जैसे उसने वीडियो भेजे हैं अलग से। वो भी आप यहाँ पे अपलोड मीडिया पे लाकर अपलोड कर सकते हैं और वो भी डाल सकते हैं, ठीक है। अभी canva ने जो हमें फ्री में कॉपीराइट फ्री म्यूजिक अवेलेबल करा रखे हैं, दे रखे हैं, वो हम यहाँ पर डालते हैं। अब देखिए जहां पर ये म्यूजिक का साइन है बार में, ये सिलेक्ट करेंगे। अब देखिए सबसे ऊपर ये जो फिल्टर है, यहाँ पे एक मैं क्लिक करता हूं। देखिए जो फ्री वाला है ये लेना है आपको, ये नहीं लेना है दोस्तों, फ्री वाला लेना है, याद रखिएगा, ठीक है। और अप्लाई फिल्टर्स। अब देखिए सारे फ्री वाले आ गए। ये एपिक है, ये पियानो में है, ठीक है, हैप्पी मतलब बहुत ज्यादा हैप्पी जिसके अंदर कोई है, ठीक है, इंस्ट्रूमेंटल। सपोज कोई क्लाइंट कहता है नहीं जी मुझे बहुत हैप्पी कोई उसमें instagram story का म्यूजिक डाल के दीजिए, पॉप म्यूजिक चाहिए, लव से रिलेटेड है, ठीक है, ये सैड, ये तो क्लाइंट पे डिपेंड करता है ना, एम्बिएंट, ठीक है। अब देखिए दोस्तों मैं आपको ये म्यूजिक डाल के दिखाता हूं एक एक करके। सबसे ऊपर देखिए जो एपिक है, अगर मैं यहाँ क्लिक करता हूं, यहाँ पर ये फ्री है, हम यहाँ से सुन सकते हैं डालने से पहले, ठीक है। अब मैं यहाँ क्लिक करूंगा तो अब ये देखिए ये म्यूजिक हमें सुनाई दे रहा है, ठीक है। इसको मैंने रोक दिया, अब दूसरा सुन के देख लेते हैं, ठीक है। इसी तरह से हम नीचे आते हैं, पियानो, ये भी हम सुन के देख लेते हैं डालने से पहले, ठीक है। और नीचे आते हैं हैप्पी, इसमें से कोई एक चीज सुन के देखते हैं, ठीक है। और नीचे आते हैं कोई पॉप म्यूजिक हम सुन के देख सकते हैं, ये ठीक है, ये ठीक है। अब लेट से ये वाला म्यूजिक हमें डालना है। आप चाहें तो इस म्यूजिक का एक सैंपल आप क्लाइंट को भेज सकते हैं अप्रूवल के लिए भी, ठीक है। अब लेट से ये मैं आपको इस instagram story वीडियो में ये वाला म्यूजिक डाल के दिखाता हूं। कुछ नहीं करना है, बस मुझे इस वाले हिस्से पर अपने माउस का कर्सर ले जाना है और अपने लेफ्ट क्लिक को दबा के रखना है और इसको ड्रैग करना है। देखिए यहां लिखा हुआ आ रहा है drag to add your music, देख रहे हैं दोस्तों, बस इसके ऊपर मुझे ये डाल देना है। लो जी डल गया। इससे ज्यादा आसान कुछ नहीं हो सकता दोस्तों।
अब मैं ये आपको पॉज करके दिखा देता हूं एक बार, यहां से देखिए मैंने पॉज कर दिया। अब दोस्तों मैं ये देखता हूं कि मेरा ये जो instagram story का वीडियो बना है वो इस वाले म्यूजिक के साथ में कैसा लगता है, नहीं तो मैं म्यूजिक चेंज भी कर सकता हूं, ठीक है। अब वो कैसे करते हैं, वो एक प्रीव्यू का फंक्शन है यहां पर, वो मैं आपको दिखाता हूं। अब देखिए सबसे ऊपर जहां ये 15 सेकंड लिखा हुआ है, देख रहे हैं, ठीक है। मैं यहां क्लिक करूंगा तो देखिए ये हमें अब दिख रहा है। अब देखिए दोस्तों ये है, ठीक है। अब मैं इसका आपको वॉल्यूम बढ़ा के दिखा देता हूं, ठीक है। मैं वॉल्यूम घटा देता हूं, ठीक है। तो इस तरह से आप इसका प्रीव्यू भी कर पाएंगे। ये देखिए इस वक्त जो आपको दिख रहा है ये प्रीव्यू है, ठीक है। इससे आपको अंदाजा लग जाएगा कि इस म्यूजिक के साथ में ये instagram story का वीडियो कैसा लगता है। बाद में इसको बदल भी सकते हैं, यहां से डाउनलोड करना है, अभी नहीं करना है। अभी तो हमने इसमें बहुत सारे एडिशन करने हैं, वैल्यू एडिशन करना है, इसको और ज्यादा खूबसूरत बनाना है। आफ्टर ऑल क्लाइंट ने पैसे देने हैं भैया, ठीक है। अब वो कैसे बनाना है चलिए वो देखते हैं। अब मैं यहां से क्लोज कर दूंगा। अब हम इसको और ज्यादा एनहेंस करेंगे, खूबसूरत बनाएंगे। अब हम इसमें कुछ इफेक्ट्स डालेंगे दोस्तों, ठीक है, कुछ स्पेशल इफेक्ट्स इस वीडियो के अंदर, ठीक है। अब वो यहाँ पे जहां एनिमेट दिख रहा है आपको ऊपर देखेंगे, यहां मैं क्लिक करूंगा। अब आप देखेंगे दोस्तों जो इफेक्ट्स हैं यहां पर ये फ्री हैं, जो आपको ये दिख रहे हैं, ये जहां पर ये क्राउन का साइन बना है ये पेड है, इन्हें भूल जाइए। पेड कुछ नहीं लेना दोस्तों, कभी भी नहीं लेना है, कुछ नहीं होता है, फ्री वाले बेटर होते हैं, ठीक है। अब ये जो फ्री वाले हैं ये सारे इफेक्ट्स मैं आपको दिखाता हूं कि क्या है और कैसे आप इस्तेमाल करेंगे। अब देखिए इनमें से मैं एक इफेक्ट आपको डाल के दिखाता हूं। ये जो आप टम्बल देख रहे हैं, मैं यहां क्लिक करता हूं, ये देखिए जैसे ही ये instagram story का वीडियो कोई भी व्यक्ति खोलेगा किसी के इंस्टाग्राम अकाउंट पे जाके, तो वो इस तरह से आएगा। ये देखिए, देख रहे हैं आप, यानी पहले बैकग्राउंड वाला दिखेगा और उसके बाद ये दोनों वीडियो ऐसे टम्बल करके आएंगे, ठीक है। अब देखिए राइज का कैसे दिखेगा, ये देखिए अलग तरह से दिख रहा है, देख रहे हैं। ये देखिए पेन का कैसे दिखेगा, देखिए ये इस तरह से दिखेगा, देख रहे हैं। दोबारा क्लिक किया तो फेड का कैसे दिखेगा, ये फेड होके आएंगे पीछे से, ठीक है। ब्रीद का कैसे दिखेगा, ये देखिए ये इसी तरह से दिखेगा, धीरे धीरे करके जैसे सांस चढ़ती है, देखिए इस तरह से धीरे धीरे करके ऊपर आ रहे हैं, देख रहे हैं। तो ये देखिए इफेक्ट्स हमने डालने हैं, ठीक है। तो इनमें हम अभी फिलहाल टम्बल का डाल देते हैं, ठीक है, ये बेस्ट लग रहा है, ठीक है। ये हमने एक इफेक्ट डाल दिया। अब हम इसे और एनहेंस करेंगे दोस्तों, ठीक है। आफ्टर ऑल क्लाइंट ने पैसे देने हैं तो उसको और बढ़िया चीज बना के अब हम देंगे इसी वीडियो को। अब देखिए बार में यहाँ पर एलिमेंट्स लिखा है, मैं यहाँ क्लिक करूंगा। अब देखिए यहाँ पर हम बहुत सारे एलिमेंट्स ऐड कर सकते हैं, ठीक है। ये मूविंग एलिमेंट्स हैं सारे, देख सकते हैं आप। ये सब चीजें हम कहीं पर भी इस्तेमाल कर सकते हैं दोस्तों, बहुत कुछ है, सैकड़ों हजारों चीजें हैं, ज्यादातर फ्री हैं। जो प्रो है वो छोड़ देना बस, ठीक है। अब लेट से मैं यहां पर कुछ स्टार्स से डालना चाहता हूं, कुछ चमकते हुए, ठीक है, तो मैं यहाँ टाइप करूंगा स्टार। अब मैं इसको चूज करता हूँ। अब देखिए बहुत सारे स्टार्स आ गए दोस्तों। अब देखिए कितने सारे स्टार्स के अलग-अलग डिजाइन्स हैं। हमें यहाँ से मूविंग स्टार्स भी मिलेंगे दोस्तों, ठीक है, बहुत सारे हैं। सिर्फ स्टार डालने से ही सैकड़ों हजारों अलग-अलग किस्म के हमें यहाँ पर स्टार्स दिखते हैं। अब यहाँ पर हमें मूविंग स्टार्स भी दिखते हैं। अब आप देखेंगे दोस्तों कि देखिए यहाँ मूविंग स्टार्स भी आ गए, ये बहुत नीचे दिख रहे हैं, यानी कि जब मैं ब्राउज करके बहुत नीचे आया तो दिखते हैं। देखिए ये हैं, ये हम सब डाल सकते हैं। अब आप देखेंगे दोस्तों ये सब फ्री हैं, जहां फ्री लिखा है वो फ्री है, जो पेड है वहां लिखा होगा प्रो, ज्यादातर फ्री है दोस्तों, ठीक है। बहुत बढ़िया साइट है canva, सब कुछ नहीं लेकिन ज्यादातर फ्री है। अब ये वाले स्टार्स मुझे अच्छे लग रहे हैं, ये मेरे वीडियो पे अच्छे लगेंगे। मैंने यहाँ सिर्फ क्लिक करना है, यहाँ पहुंच जाएगा। ये देखिए दोस्तों आ गया। अब मैं इस तरह से एक स्टार डाल दिया। अब मैं चाहूँ तो ये वाला भी डाल सकता हूँ, ठीक है। अब ये दूसरा भी आ गया। अब मैं इसको ऊपर नीचे कर सकता हूँ, ठीक है। मैं इसको छोटा बड़ा कर सकता हूँ, ठीक है। ये वाला जो है इसको भी मैं छोटा कर सकता हूँ। मैं चाहूँ तो बहुत सारे ऐसे स्टार्स डाल सकता हूँ, ठीक है। बाहर क्लिक कर देंगे, अब देखिए ये स्टार्स भी दिख रहे हैं, ठीक है। अब देखिए ये मैंने थोड़े से और स्टार्स चूज कर लिए, अब देखिए ये भी आ गए। अब आप देख रहे हैं दोस्तों ये एनहेंस हुआ ना। जो आपका कस्टमर है उसको तो नहीं पता ना ये तरीका है, आपको पता है, अभी तक नहीं पता था लेकिन अब आपको पता है, ठीक है। लेकिन आपका जो कस्टमर है यूरोप अमेरिका में जहां बैठा है उसने तो ये वीडियो नहीं देखा, उसे नहीं मालूम है कि ये तरीका है, आपको भी आज से पहले नहीं पता था, ठीक है। तो वो इस तरह के बढ़िया सुंदर instagram story के वीडियो के पाँच से दस डॉलर आराम से दे देगा। हमारे यहाँ पाँच डॉलर होता है साढ़े तीन सौ रुपया और दस डॉलर होता है साढ़े सात सौ रुपया, लेकिन अमेरिका और यूरोप में पाँच और दस डॉलर पॉकेट मनी है दोस्तों, बहुत ही छोटी सी अमाउंट है, ठीक है। आराम से दे देगा। आप इस तरह का वीडियो बनाकर देंगे instagram story वीडियो के नाते, वो आपसे रेगुलर काम करवाएगा, ठीक है। और मैंने आज से पहले instagram story का वीडियो कभी नहीं बनाया और इतना आसान है, आप जब बनाएंगे तो इससे भी खूबसूरत बना सकेंगे दोस्तों, ठीक है। अब मैं आपको instagram story का एक वीडियो अपने मोबाइल फोन पर बनाकर दिखाता हूं, वो भी canva साइट में ही, जैसा पहले आपको बताया था। canva साइट के ऊपर instagram story का वीडियो मोबाइल पर अलग तरीके से बनाना होता है, लैपटॉप पर अलग तरीके से बनाना होता है। अब इसी तरह का ये नहीं अलग वीडियो मैं आपको अपने मोबाइल फोन पर भी बनाकर दिखाता हूं। लेकिन उससे पहले दोस्तों ये जो instagram story का वीडियो हमने अपने लैपटॉप पर बनाया है ये मैं आपको डाउनलोड करके दिखा देता हूं। अब फ्रेंड्स मैं इस वीडियो को डाउनलोड कर लेता हूं। यहां पर जाएंगे, डाउनलोड जहां लिखा है, ठीक है। देखिए यहां लिखा हुआ है एम पी फोर वीडियो, ये सजेस्टेड में आपको दिखाएगा। आपको ये एम पी फोर वीडियो ही सजेस्टेड जो दिख रहा है इसी को डाउनलोड करना है दोस्तों, और कोई ऑप्शन चूज नहीं करना है। मैं डाउनलोड पर क्लिक कर दूंगा। अब देखिए दोस्तों यहां पर एक ये, आ, पेड ऑप्शन दिखा रहा है canva, ये हमने यहाँ से बंद कर देना है। ये आपने यहाँ पर क्लिक नहीं करना है गलती से भी, try it free for thirty days, ठीक है, ये नहीं करना है। आपने बस ये विंडो बंद कर देनी है और कुछ नहीं देखना है, ठीक है। तो ये अब हमारा वीडियो डाउनलोड हो चुका है, ठीक है। मैं आपको दिखाता हूँ कहाँ पर डाउनलोड हुआ है। देखिए ये वीडियो है जो डाउनलोड हुआ है, मैं आपको ये खोल के भी दिखा देता हूँ। देखिए ये है दोस्तों, ठीक है दोस्तों।
देखा कितना बढ़िया है। अब मैं इसको क्लोज कर देता हूं। तो चलिए फ्रेंड्स, अब मैं आपको instagram story का वीडियो अपने मोबाइल फोन पर भी बनाना सिखाता हूं इसी canva वेबसाइट के ऊपर, ठीक है। क्योंकि canva वेबसाइट के ऊपर instagram story का वीडियो मोबाइल पर थोड़ा सा अलग तरीके से बनता है, ठीक है दोस्तों। तो चलिए मेरे मोबाइल पर अब आप देखेंगे दोस्तों, मेरे मोबाइल फोन के ऊपर canva का होम पेज दिख रहा है। जैसा कि आपको बताया था, canva वेबसाइट का एक लिंक मैंने इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिख दिया है। आप जैसे ही वहां पर क्लिक करेंगे, कोई भी ईमेल आईडी चूज कर लेंगे, फ्री में रजिस्ट्रेशन हो जाता है, ठीक है। तो आपको ये इस तरह से मोबाइल फोन पर दिखता है। अब हम canva साइट का डेस्कटॉप वर्जन खोलेंगे, ठीक है। सबसे ऊपर जहां तीन डॉट्स हैं यहां क्लिक करूंगा। अब देखिए जहां लिखा हुआ है नीचे से थर्ड डेस्कटॉप साइट, यहां क्लिक कर दूंगा। तो देखिए आप दोस्तों, canva की डेस्कटॉप साइट मेरे मोबाइल फोन पर खुल चुकी है। बिल्कुल वही है जैसी मेरे लैपटॉप पर चल रही थी, लेकिन थोड़ा सा प्रोसेस अलग है, इसीलिए मुझे आपको मोबाइल पर दिखाना पड़ रहा है। तो चलिए अब मैं instagram story का वीडियो आपको अपने मोबाइल फोन पर भी बनाकर दिखाता हूं, जैसा लैपटॉप पर दिखाया था। अब देखिए सबसे ऊपर जहां टेम्पलेट्स लिखा है यहां क्लिक करेंगे। यहां से हम चूज कर लेंगे instagram story सबसे ऊपर सोशल मीडिया में, ठीक है। ये मैंने चूज कर लिया, इस पे क्लिक कर दिया। अब आप देखेंगे दोस्तों ये सारी टेम्पलेट्स खुल चुकी हैं। लिखा हुआ instagram story टेम्पलेट्स देख सकते हैं आप, लिखा हुआ बड़ा बड़ा, ठीक है। अब यहां से हम टेम्पलेट्स चूज करेंगे, ठीक है। यहां पर भी हम देख सकते हैं ऊपर कैटेगरीज दिखा रहा है, corona virus, bingo, get to know me, ठीक है। अब यहाँ पर अगर हम नीचे आते हैं तो यहाँ पर बहुत सारी कैटेगरीज हैं, ठीक है दोस्तों, ठीक है। अब देखेंगे यहाँ पर ये बहुत सारे टेम्पलेट्स हैं। यहां से हम कोई भी एक टेम्पलेट चूज कर लेंगे, कौन सा। अब देखिए मैं इसमें से एक टेम्पलेट सेलेक्ट कर लेता हूं। तो देखिए मैंने ये टेम्पलेट सेलेक्ट कर ली, ठीक है। अब यहां पर जहां हैप्पी दिवाली लिखा है यहां हम कुछ भी लिख सकते हैं, ये तो क्लाइंट बताएगा। अगर कोई क्लाइंट जापान का है तो वो अपना वहां का कोई लोकल फेस्टिवल बताएगा या कोई फंक्शन बताएगा या जो भी है, ठीक है। तो हम वो यहां लिख सकते हैं, ये भी मैं आपको दिखाऊंगा कैसे लिखना है। या आप जिस बारे में, जिस मोमेंट के बारे में ये instagram story का वीडियो बना रहे हैं वो नीचे लिखा जा सकता है, ये क्लाइंट ही आपको बताता है, ठीक है। अब मैं आपको दिखाता हूं कि अब हम इस टेम्पलेट में एक बहुत सुंदर प्रोफेशनल instagram story का वीडियो कैसे बनाएंगे। देखिए जहां लिख रहा है यूज दिस टेम्पलेट, देख रहे हैं, ये मैं यहां क्लिक कर दूंगा तो ये हमारे एडिटिंग वाले हिस्से में पहुंच गया canva वेबसाइट के। अब हम इसके ऊपर एडिटिंग करेंगे या बदलाव करेंगे, ठीक है। तो अब वो मैं करके दिखाता हूं। अब यहां पर हम किसी भी एक फोटो को सिलेक्ट कर लेंगे जो इस टेम्पलेट के अंदर हमें मिली है। सबसे पहले वाला फोटोग्राफ पे मैंने अपनी उंगली को रखा, ये सिलेक्ट हो गया। अब हमें अगर ये फोटोग्राफ बदलनी है, इसकी जगह कोई और फोटोग्राफ लगानी है जो क्लाइंट ने दी है, या क्लाइंट के द्वारा दिया गया कोई वीडियो लगाना है, ठीक है, तो वो अब कैसे करना है मैं आपको दिखाता हूं। जहां नीचे रिप्लेस का बटन है यहां क्लिक कर देंगे। अब देखिए अगर क्लाइंट ने इमेजेस दी हैं तो इमेजेस, वीडियो दी हैं तो वीडियो। हम वीडियो यहां पर डालने जा रहे हैं तो मैं वीडियो सिलेक्ट कर लेता हूं, ठीक है। अब देखिए मैंने वीडियो सेलेक्ट करके अपलोड एंड इमेज और वीडियो पे क्लिक कर दिया, क्योंकि हमने वीडियो अपलोड करना है, ठीक है। अब देखिए मैं डिवाइस पर जाऊंगा, क्योंकि जो भी क्लाइंट हमें वीडियो या फोटोग्राफ्स इमेजेस भेजेगा वो हमने अपने मोबाइल फोन के फोटोग्राफ्स या इमेजेस में ही स्टोर किए होंगे, ठीक है। तो वो हमारी डिवाइस के अंदर कहाँ है हमें ये डिवाइस से पता चलेगा। अब ये हम फाइल्स पे क्लिक करेंगे। अब मैं यहाँ से एक वीडियो सेलेक्ट कर लेता हूँ। लेट्स से कि यही वीडियो हमें क्लाइंट ने भेजा था, ठीक है। अब मैंने सेलेक्ट कर लिया और ऊपर जहां सेलेक्ट का बटन है यहाँ क्लिक कर दिया। अब ये सेलेक्ट हो गया। अब ये अपलोड हो रहा है कैनवा साइट के ऊपर इस्तेमाल होने के लिए, ठीक है। इसमें समय लग सकता है दोस्तों, ठीक है। आपका जो इंटरनेट कनेक्शन है उसकी स्पीड पर डिपेंड करता है। ये जो ब्लू लाइन है इससे आपको पता चलेगा कि आपका ये वीडियो कितना अपलोड अभी तक हुआ है। अब मैं इस वीडियो के ऊपर अपनी उंगली सिर्फ एक सेकंड के लिए सिर्फ रखूंगा। अब देखिए जैसे मैंने इसको टच किया ये वहां पहुंच गया। ज्यादा देर तक टच करके नहीं रखनी है दोस्तों, एक सेकंड के थोड़े से हिस्से के बराबर, जैसे आप किसी पर्टिकुलर चीज पर बस एक उंगली फटाफट रख के हटा लेते हैं, तो ये सिलेक्ट होके वहां पहुंच गया। वो हमने फोटो हटा दी और उसकी जगह ये हमारा वीडियो आ गया, ठीक है। उसके बाद जो नीचे दूसरी फोटोग्राफ है, अब हम यहाँ पर दूसरा वीडियो लगाएंगे। अब मैं इस दूसरी फोटोग्राफ पर अपनी उंगली एक बार रखता हूं तो ये सिलेक्ट हो गई। अब रिप्लेस पर जाऊंगा, ठीक है, और दूसरा वीडियो अपलोड करूंगा, ठीक है, अपलोड एंड इमेज और वीडियो पे। फिर डिवाइस पर जाऊंगा, फाइल्स पर जाऊंगा और यहां से एक और वीडियो अपलोड कर लूंगा। तो ये देखिए अब दूसरा वीडियो साइड में अपलोड हो रहा है। आपके इंटरनेट कनेक्शन के हिसाब से इसमें काफी समय लग सकता है दोस्तों, क्योंकि अगर क्लाइंट का वीडियो एचडी में है और आपका कनेक्शन स्लो है तो टाइम लगेगा। तो दोस्तों अब दूसरा वीडियो भी हमारा अपलोड हो चुका है। अब मैं उसको क्लिक करता हूं। अब देखिए वो दूसरा वीडियो हमारा ऑटोमेटिकली यहाँ पहुंच गया। वो जो यहाँ पर फोटोग्राफ्स थी वो हट गई और उसकी जगह अब हमारा ये वीडियो ले रहा है, ठीक है दोस्तों। तो ये दोनों वीडियो अब हमारे इस टेम्पलेट में आ चुके हैं, ठीक है। हम एज्यूम करके चल रहे हैं दोनों वीडियो क्लाइंट ने हमें दिए हैं, जिसको हम इस्तेमाल करेंगे और एक सुंदर सा instagram story का वीडियो बनाएंगे अफेक्ट्स वगैरह के साथ में। अभी तो सिर्फ वीडियोस डालें। अब देखिए दोस्तों जो इसका बॉर्डर वाला एरिया है जो रेड कलर में है, अब मैं यहां पर अपनी उंगली रखूंगा, इसे सिलेक्ट करूंगा। अब देखिए वो सिलेक्ट हो गई, ठीक है। अब मैं दोबारा रिप्लेस पे जाऊंगा, इस एरिया में मैं थर्ड वीडियो डाल दूंगा। ये मैंने सेलेक्ट कर लिया। अब देखिए तीसरा वीडियो भी डाउनलोड हो गया, ठीक है। अब मैं इसके ऊपर जल्दी से एक क्लिक कर दूंगा। अब देखिए ये जो तीसरा वीडियो है हमारा ये बैकग्राउंड में आ गया। तो तीनों वीडियोस इस टेम्पलेट में आ गए, ठीक है। अब जहां ये हैप्पी दिवाली लिखा है इसे मैं एडिट करके दिखाता हूं। मैं हैप्पी दिवाली पर जल्दी से अपनी उंगली लगाऊंगा तो देखिए सेलेक्ट हो गया, ठीक है। अब मैं एडिट पे जाऊंगा, ठीक है। अब मैं यहां पर कुछ भी टाइप कर सकता हूं। मैं यहां लिख देता हूं एंजॉइंग फूड, देखिए दोस्तों, ठीक है। जो उसके नीचे वाला है वो भी मैं एडिट कर सकता हूं, ठीक है। अब मैं अगर बाहर अपनी उंगली क्लिक करता हूं ये व्हाइट वाले एरिया में, तो ये यहां पर सिलेक्ट हो जाएगा। देखिए हो गया, वो हैप्पी दिवाली की जगह एंजॉइंग फूड आ गया। एक सेकंड लगता है दोस्तों, ना फॉन्ट बदलने पड़े ना कलर डिसाइड करना पड़ा, सब कैनवा ने कर दिया।
और ये जो वीडियो यहाँ बनेगा बहुत सुंदर सा, जो अभी पूरा नहीं हुआ है, अभी तो इसमें बहुत कुछ करना बाकी है, वो free of cost HD quality में डाउनलोड होगा दोस्तों। ऊपर आपको अगर यहाँ पर कोई canva वगैरह का यहाँ पर साइन दिख रहा है तो वो भी ऑटोमेटिकली रिमूव हो जाएगा। अब देखिए मैंने canva पर अगर क्लिक किया, ये जो इस साइट का एक लोगो लगा हुआ है और नीचे जहां डिलीट लिखा है इस पर क्लिक कर दिया तो वो हट गया। ठीक है दोस्तों, किसी को कुछ नहीं पता चलेगा कि ये आपने कहां और कैसे बनाई है। ओके, अब हम चाहें सबसे पहले हम यहाँ पर तीनों वीडियो के अंदर जो भी बैकग्राउंड वॉइसेस या नॉइजेज है वो हटाएंगे। ठीक है, जैसे हमने अभी लैपटॉप पर करके देखा था, अब मैं आपको मोबाइल फोन पे दिखाता हूं वो कैसे हटती हैं। पहले वाले वीडियो पे क्लिक करूंगा। अब देखिए यहां पर राइट हैंड में एक आपको साइन दिख रहा है, यहां क्लिक करूंगा। देखिए जहां ऑडियो का ये साइन दिख रहा है, मैं यहां क्लिक कर दूंगा और इसको जीरो कर दूंगा। ओके, ये हो गया। ठीक है, अब दूसरा वाला वीडियो जो है उस पर क्लिक कर दूंगा। ठीक है, उसी तरह से यहाँ जो ऑडियो का बटन है इस पे क्लिक कर दूंगा और जो वॉइस है उसको जीरो कर दूंगा। ठीक है, और ये जो थर्ड है जो बैकग्राउंड में है, अब उस वीडियो के ऊपर मैं अपनी एक उंगली एक सेकंड के लिए लगाऊंगा तो ये सिलेक्ट हो गया। अब देखिए मैं इसको जीरो करूंगा। ठीक है, उसके बाद जहां ये व्हाइट वाला पोर्शन है यहाँ अपनी एक बार उंगली लगाऊंगा तो हम वापस वहीं पहुंच गए। अब तीनों वीडियो की जो बैकग्राउंड नॉइस या वॉइस थी वो हमने हटा दी। ठीक है दोस्तों, अभी मैं इसमें एक कॉपीराइट फ्री म्यूजिक भी डालूंगा जो canva ही प्रोवाइड करता है। उससे पहले इन तीनों वीडियोस की लेंथ को हमने 15 सेकंड या उससे कम करना है। ठीक है, तो जो वीडियो कम लेंथ का है उसे छोड़ देंगे, लेकिन जो 15 सेकंड से ज्यादा का होगा उसे हम छोटा करके 15 सेकंड का करेंगे, क्योंकि जैसा पहले बताया था instagram story videos में जो अलाउड लेंथ है वो 15 सेकंड है। ठीक है, तो अब हम सबके लेंथ कम करेंगे। अब मैं पहले वाले वीडियो पर क्लिक करूंगा। अब देखिए यहां पर जहां ये सीजर या कैंची का निशान लगा है, इसके आगे दिख रहा है कि ये वीडियो पहले से ही 15 सेकंड से कम का है, तो इसको हम छोड़ देंगे। अगर ये 30-40 सेकंड का होता तो वो कैसे कम करना है मैं अभी आपको दिखाता हूं, मोबाइल पर भी कैसे होता है, आसान है। अब मैं दूसरा वीडियो चेक करता हूं, देखते हैं इसकी लेंथ कितनी है। ये 13 सेकंड की, ये भी अलाउड है। अब जो तीसरा बैकग्राउंड वाला वीडियो है मैं उस पर क्लिक करूंगा। अब देखिए दोस्तों, इस वीडियो की लेंथ जो बैकग्राउंड में तीसरा है वो 20 सेकंड है। ठीक है, अब इसको मैं कैंची के ऊपर क्लिक करूंगा या सीजर के ऊपर। ठीक है, अब मैं ये डिसाइड करूंगा कि मैं इसको 15 सेकंड का कौन सा हिस्सा 20 सेकंड में से रखना चाहता हूं। ठीक है, जो लेफ्ट हैंड में जो बॉर्डर आपको दिख रहा है दोस्तों, ये ठीक है, मैं इसके ऊपर अपनी उंगली रखूंगा और इसको राइट हैंड में ले जाना शुरू करूंगा। आप देख रहे हैं दोस्तों ये मूव होना शुरू हो गया। ठीक है, तो लेट से मैंने इसको रख लिया 3 सेकंड पे, 3 सेकंड, 1 मिली सेकंड, 3 सेकंड। ठीक है, अब यहां पे जो 17 सेकंड दिखा रहा है इसको मैं घटाकर और कम कर सकता हूं। अब मैं इसको कम करना शुरू करूंगा तो आप ऊपर देख रहे हैं दोस्तों, वो इस वीडियो की लेंथ ऊपर आपको दिख रही है, जहां आपको एरो का साइन दिख रहा है। देखिए मैं कम करता जा रहा हूं। ठीक है, तो हमें अलाउड है 15 सेकंड, उसके आगे 0.5 जो है ये मिली सेकंड है, एक सेकंड में 10 मिली सेकंड्स होते हैं। ठीक है, तो अब मैं ये इसको 15 सेकंड का एग्जैक्ट करके छोड़ दिया। ठीक है, तो हमारा ये जो वीडियो है जो बैकग्राउंड वाला है वो 15 सेकंड जितना एडिट हो गया। ठीक है, अब मैं जैसे ही इस सीजर या कैंची के ऊपर दोबारा क्लिक करूंगा ये इतना कट जाएगा, कट गया। बहुत ही आसान तरीका है वीडियो को काट के छोटा करने का, canva के ऊपर फ्री है, इससे आसान कुछ भी नहीं हो सकता।
तो अब हमारा ये instagram story का वीडियो इस तरह से तैयार हुआ है कि तीनों वीडियोस मैक्सिमम 15 सेकंड के हैं, क्योंकि 15 सेकंड का ही अलाउड है, ठीक है। अब हम इसमें इफेक्ट्स डालेंगे, इसको और एनहेंस करेंगे क्योंकि हमने क्लाइंट से पैसे लेने हैं। अब सबसे पहले हम इसमें इफेक्ट्स डालेंगे। देखिए जहां एनिमेट लिखा है, मैं यहाँ क्लिक करूंगा। अब देखिए इसके अंदर बहुत सारे इफेक्ट्स हैं और जो फ्री वाले हैं वो आपको दिख रहे हैं। अब देखिए जहां पर ये ऊपर क्राउन बना है ये पेड है, ये नहीं लेने आपने, ये भूल जाइए, ठीक है दोस्तों। तो जो फ्री वाले हैं सिर्फ वही लेने हैं। अब मैं यहाँ पर जो ब्लॉक लिखा है ये इफेक्ट आपको डाल के दिखाता हूं। मैं ब्लॉक पे क्लिक करता हूं तो ये देखिए ये जो तीनों वीडियोज हैं ये किस तरह से देखिए आ रहे हैं। ब्लॉक्स के अंदर दोस्तों ये जो टेक्स्ट है वो मूव करता है, ठीक है। अब ये जो ब्रीद है मैं इस पर क्लिक करके दिखाता हूं, ये देखिए आप देख रहे हैं धीरे धीरे वीडियोज छोटे से बड़े हो रहे हैं, ठीक है। फेड ये एक और इफेक्ट है, देखिए ये भी है, ठीक है। एक पैन इफेक्ट है, देखिए ये एक पैन इफेक्ट है। फिर एक राइज इफेक्ट है, ऐसे भी बना सकते हैं। फिर एक टम्बल है, ये देखिए टम्बल अच्छा लग रहा है। उसके आगे पेड है, वो नहीं लेने हैं। तो ये पांच इफेक्ट्स हैं जो आप डाल सकते हैं। लेट से मैंने टम्बल वाला इफेक्ट फाइनल कर लिया। अब इसके अंदर थोड़े से और एनहेंसमेंट डालते हैं, इसको और सुंदर बनाते हैं। अब देखिए ये जो प्लस का साइन है, मैं यहाँ क्लिक करूंगा। अब मैं एलिमेंट्स पे क्लिक करूंगा। एलिमेंट्स में बहुत सारे एलिमेंट्स हैं दोस्तों जो आप इस्तेमाल कर सकते हैं, ठीक है। अब जो रिसेंटली यूज्ड है, आपको याद होगा डेस्कटॉप पे मैंने स्टार्स डाल के दिखाए थे, तो ये स्टार्स ही सबसे ऊपर दिखा रहा है। आप बहुत सारे यहाँ पर एलिमेंट्स इस्तेमाल कर सकते हैं। ये मूविंग है, देख सकते हैं, कुछ स्टेशनरी है, कुछ मूविंग है। देखिए ये मूविंग है, ठीक है। तो अब मैं स्टार्स ही दोबारा आपको डाल के दिखा देता हूं। मैं स्टार पर क्लिक करूंगा, बस ये वहीं पहुंच जाएगा। देखिए यहाँ आ गया। अब मैं चाहूं तो इसको ऊपर से छोटा भी कर सकता हूँ, ठीक है। मैंने इसको यहाँ पर ऊपर ले जाकर छोड़ दिया स्टार को, ठीक है। अब मैं चाहूं तो इसी तरह के और इफेक्ट्स भी डाल सकता हूं। एलिमेंट्स में मैं गया। अब यहाँ पर हम चाहें तो किस तरह के एलिमेंट्स हमने डालने हैं वो चूज कर सकते हैं। अब मैंने यहाँ पर टाइप किया स्टार्स, ठीक है। तो देखिए ये सिर्फ स्टार्स के ही एलिमेंट हमें दिखा देगा अलग अलग तरह के, ठीक है। ये स्टेशनरी है, इनमें मूविंग भी होंगे। मूविंग स्टार सबसे नीचे हैं, बहुत सारे अलग अलग हैं दोस्तों। अब देखिए दोस्तों इसमें से ये जो बीच में स्टार्स है, मैंने यहाँ अपनी उंगली लगाई तो देखिए यहाँ पर आ गए, ठीक है। अब मैं बाहर अगर अपनी उंगली लगाता हूँ जहाँ व्हाइट वाला पोर्शन है तो यहाँ पर आ गए। आप देख रहे हैं दोस्तों एनहेंस हो गया, क्लाइंट के तीनों वीडियो आ गए। अभी मैं आपको डाउनलोड करके और रन करके भी दिखाऊंगा। अब हमें इसमें एक बैकग्राउंड म्यूजिक लगाना है जो कॉपीराइट फ्री है, जो canva हमें प्रोवाइड करता है। वो हमें कहां से मिलेगा मैं आपको दिखा देता हूं। अब दोबारा जो प्लस का साइन है यहाँ क्लिक करेंगे, जहां ये म्यूजिक का साइन है यहाँ क्लिक कर देंगे। अब यहाँ से हम म्यूजिक चूज कर सकते हैं दोस्तों। यहाँ फिल्टर कर देंगे, फ्री वाले पे जाएंगे, ठीक है, अप्लाई फिल्टर्स, ठीक है। अब यहाँ से हम कोई भी म्यूजिक चलाकर देख सकते हैं और अप्लाई कर सकते हैं दोस्तों। तो मैं यहाँ से एक म्यूजिक ले लेता हूँ। ये मैंने हैप्पी वाला ऊपर से दूसरा म्यूजिक ले लिया, ठीक है, I am happy. अब मैं इस पे क्लिक करता हूँ और मैं इसको सुन सकता हूँ। मैं यहाँ क्लिक करूंगा तो इसे सुन सकता हूँ, आप देख सकते हैं, ठीक है दोस्तों। तो दोस्तों ये हमारा म्यूजिक इस वीडियो के ऊपर अप्लाई हो चुका है, ठीक है। अभी मैंने वॉल्यूम कम कर दी है ताकि आपको मेरी आवाज सुनती रहे। अब मैं आपको ये फाइनल अपना instagram story का वीडियो प्ले करके दिखाता हूं और डाउनलोड करके दिखाता हूं फ्री में। अब देखिए ऊपर प्ले का बटन है, यहां क्लिक कर दूंगा तो ये देखिए ठीक है दोस्तों, ये आपने देख लिया। अब हम इसको डाउनलोड करेंगे। ऊपर ये जो डाउनलोड का बटन है यहाँ क्लिक कर देंगे, डाउनलोड पे आएंगे। अब देखिए यहाँ पर ये जो डाउनलोड का बटन है मैं यहाँ क्लिक कर दूंगा। ये डाउनलोड होने में समय लगेगा दोस्तों, आपका जो नेट कनेक्शन है उस पर डिपेंड करता है, थोड़ी पेशेंस रखनी पड़ेगी। मेरे ऑफिस में नेट कनेक्शन बहुत फास्ट है। अब देखिए दोस्तों, जहां ओपन लिखा है मैं यहां क्लिक करके देख लेता हूं। तो देखिए दोस्तों, ये वीडियो मेरे मोबाइल फोन में डाउनलोड हो चुका है। तो दोस्तों, अब मैंने अपने मोबाइल फोन पर भी आपको instagram story का वीडियो डिजाइन करना सिखा दिया है। अब मैं आपको दूसरी साइट दिखाता हूं, उसका नाम है Adobe Spark. जी हां, Adobe Spark. उस साइट के ऊपर भी मैं आपको instagram story डिजाइन करना सिखाऊंगा, लेकिन वहां पर हम instagram story फोटो ही बना सकते हैं दोस्तों, वीडियो नहीं बना सकते हैं उस पर। लेकिन instagram story फोटो बनाने के फीचर्स Adobe Spark website के ऊपर अलग तरह के हैं। अगर आप पैसा कमाना चाहते हैं एक पर्टिकुलर बिजनेस के अंदर, तो आपको वो काम करने के तीन चार तरीके आने चाहिए। सिर्फ canva से काम नहीं चलेगा दोस्तों। तो आप दूसरा तरीका दिखाता हूं आपको, वो मैं आपको अपने लैपटॉप पर दिखाऊंगा। हालांकि वो मोबाइल पर भी उसी तरह से चलता है, लेकिन मैं दिखाऊंगा वो लैपटॉप पर ही। तो दोस्तों, ये मैं अब आपको अपने लैपटॉप पर लेकर आ चुका हूं। यहां हमने canva खोला हुआ था। अब मैं आपको Adobe Spark साइट खोल के दिखाता हूं। अब देखिए दोस्तों, यहां है Adobe Spark या Adobe Spark, दोनों तरह से इसको हम बोल सकते हैं, ठीक है। अब इस साइट के ऊपर instagram story फोटो कैसे बनती है, यहां वीडियो नहीं बनता जैसे पहले बताया था, ठीक है। और ये मोबाइल फोन पर भी इसी तरह से चलती है। अडोब या Adobe Spark website का लिंक मैंने इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में डाल दिया है। आपके लैपटॉप और मोबाइल फोन पर यह इस तरह से खुल जाएगा। अडोबी या Adobe Spark website से instagram story वीडियो भी बनता है, लेकिन वो पेड सर्विस है, फ्री वाली नहीं है। फ्री वाली जो थी वो मैंने आपको canva पे दिखा दी, ठीक है, बहुत बढ़िया है, उससे बढ़िया कुछ नहीं है, ठीक है। Adobe Spark साइट के ऊपर अब हम instagram story फोटो डिजाइन करेंगे, जो बहुत अच्छी होती है, इसलिए मैं आपको ये दिखा रहा हूं, ठीक है। उसके बाद मैं आपको एक तीसरी साइट भी दिखाऊंगा दोस्तों। वीडियो लंबी होगी, काम करना है, नया स्किल सीखना है, समय तो लगेगा दोस्तों, पैसा कमाना है, बिना पैसे लगाए तो कम से कम समय तो लगाना पड़ेगा ना, ठीक है। अब देखिए यहां लिखा हुआ स्टार्ट नाउ, यहां क्लिक करेंगे। अब देखिए यहां पर सबसे ऊपर है कंटिन्यू विद गूगल, ठीक है। आपके मोबाइल फोन या लैपटॉप में कोई ना कोई जीमेल आईडी कॉन्फ़िगर्ड रहता है, उससे आप साइन कर लीजिए, ठीक है। देखिए ये थोड़ी सी इंफॉर्मेशन आपसे मांगेगा, ठीक है। कंट्री तो इसने चूज कर लिया है, उसके बाद ये आपकी डेट ऑफ बर्थ मांगेगा, आप डाल दीजिएगा, ठीक है, और उसके बाद डन पर क्लिक कर दीजिएगा। तो दोस्तों अब मैं आपको दिखाता हूं Instagram story photo Adobe Spark के ऊपर कैसे डिजाइन करनी है। अब देखिए फ्रेंड्स, यहां हमसे पूछ रहा है what brings you to Spark, this will help us recommend relevant templates and editorials to help you achieve your creative goals. यानी आप किस लिए ये करना चाह रहे हैं, ठीक है। तो आप यहां पर चूज कीजिएगा फ्रेंड्स एंड फैमिलीज, ये चूज करेंगे तो शायद ये कोई पेड ऑप्शन आपको दिखा देगा, ठीक है दोस्तों। आप बिना पैसा खर्च किए कमाई करने आए हैं तो जो मैं आपको बोल रहा हूं वो सिलेक्ट कर लीजिएगा। फ्रेंड्स एंड फैमिलीज मैंने सेलेक्ट कर लिया, ठीक है। नीचे आएंगे, कंटिन्यू पे क्लिक कर दिया, ठीक है। अब हम instagram story की फोटो बढ़िया सी यहां से डिजाइन करना सीखेंगे। अब हम यहां से नीचे आएंगे और देखेंगे कि कितने सारे ऑप्शंस हैं। देखिए बहुत सारे ऑप्शंस हैं जो आप Adobe Spark साइट से क्रिएट कर सकते हैं। आज हम सीखेंगे कि instagram story की फोटो कैसे हमने यहां से बनाकर ले जानी है। तो हम यहां instagram story पर क्लिक कर देंगे। अब देखिए फ्रेंड्स, Adobe Spark ने instagram story फोटो का जो साइज है वो ऑटोमेटिकली यहां हमारे सामने दे दिया है, ठीक है। यहां आपको टेम्पलेट्स दिख रहे हैं बहुत सारे, ठीक है। इसमें से ज्यादातर फ्री हैं। जहां पर ये येलो मार्क आपको दिख रहा है ये पेड है, ठीक है। ये जो बाकी हैं ये फ्री हैं दोस्तों। ये जो येलो वाले हैं यहाँ क्लिक मत कीजिएगा, फिर ये पेड वाले ऑप्शंस हो जाएंगे। हमने देखे हैं फ्री वाले भी बहुत बढ़िया हैं, ठीक है। इनमें से एक टेम्पलेट मैं चूज कर लूंगा। जैसे मैंने क्लिक किया, क्रिएट पर क्लिक करूंगा तो फ्रेंड्स ये देखिए एक टेम्पलेट हमें मिल चुकी है। अब दोस्तों ये जो टेम्पलेट हमें मिला है instagram story फोटो का, अब हम यहाँ पर क्लाइंट के द्वारा दिए गए फोटोग्राफ्स लगा सकते हैं। मैं आपको अपनी फोटोज लगा के यहाँ पर दिखा देता हूं कि किस तरह से हम लगा सकते हैं। अब हम सीधा ऐड फोटोज पे जाएंगे, जहां ये लिखा हुआ ऐड, ठीक है, मैं यहाँ क्लिक करूंगा। अब देखिए यहाँ फोटो लिखा हुआ है, यहाँ क्लिक करूंगा, अपलोड फोटो, यानी कि मैं अपने लैपटॉप या मोबाइल फोन में जो भी फोटोज डली हुई हैं वहां से अपलोड कर दूंगा। अपलोड फोटोज पे क्लिक करेंगे। अब मैं यहां से एक फोटो सेलेक्ट कर लेता हूं। अब देखिए जहां मूव फ्रीली लिखा है, ठीक है, यहां क्लिक करूंगा। थोड़ा सा समय लगेगा दोस्तों। Adobe Spark में आपने जो फोटोज अपलोड करनी है वो अपलोड करने में समय लग सकता है। अब दोस्तों देखिए ये एक फोटो मेरी डाउनलोड हो चुकी है, ऐसी क्लाइंट देगा जो भी फोटो होगी। अब हम इस फोटो को यहां पर ये जो टेम्पलेट में फोटो है इसके ऊपर एडजस्ट कर देंगे या रिप्लेस कर देंगे, वो मैं आपको दिखाता हूं। अब मैं इसको ले जाकर ड्रैग करूंगा, थोड़ा सा बड़ा कर लूंगा और इस वाली फोटो के ऊपर रख दूंगा और थोड़ा सा इसको एडजस्ट वगैरह कर देंगे। अब देखिए यहाँ जहाँ ऑर्डर लिखा है, मैं यहाँ से इसको अगर लेफ्ट राइट करता हूँ अपने कर्सर से तो इससे ये फोटोग्राफ ऊपर नीचे होती है, आप देख सकते हैं, ठीक है दोस्तों। अब मैं अगर बाहर क्लिक कर दूंगा तो ये यहाँ पर फोटो मेरी फिक्स हो गई। अब मैं दूसरी फोटोग्राफ भी यहाँ पर अपनी एक लगाकर आपको दिखाता हूं। वही ऐड पर जाएंगे, फोटो पे क्लिक करेंगे, अपलोड फोटो, एक और फोटो मैंने सेलेक्ट कर ली, मूव फ्रीली, अब देखिए दोस्तों, ये फोटोग्राफ मेरी यहाँ पर आ चुकी है। अब मैं जो फोटोग्राफ नीचे है यहाँ पर इसको एडजस्ट करूंगा। अब देखिए सबसे पहले मैं अपनी ये जो फोटोग्राफ है इसे क्रॉप करूंगा। ये जो क्रॉप का फंक्शन है इसे इस्तेमाल करेंगे। अब देखिए मैं इसको जो ऊपर से जो अननेसेसरी पोर्शन है उसको हटा देता हूं, थोड़ा सा एडजस्ट कर दूंगा इसको, और मैं बाहर क्लिक करूंगा तो ये फोटो अब मैं ड्रैग करके नीचे जो फोटो है टेम्पलेट की वहां ले आता हूं, और यहाँ पर मैं दोबारा से ये साइज थोड़ा सा यहाँ पर एडजस्ट करूंगा। अब देखिए ये जो ऑर्डर करके एक टूल है, इस पर अगर मैं कर्सर ले जाकर इसको लेफ्ट पे ले जाता हूं, अब आप देखेंगे दोस्तों ऐसा करने से हमारी जो पिक है वो जो भी अलग-अलग फीचर्स हैं इस टेम्पलेट के ऊपर वो उसके पीछे चली गई है। आपने गौर से देखा, ठीक है। तो ये हमारी पिक्चर अब जो फीचर्स हैं जैसे ये बुक वगैरह है ये इसके पीछे चली गई है, ठीक है, क्योंकि जब ये ऊपर आ जाती है तो ये उन फीचर्स को हाइड कर देती है, ठीक है। तो ये हम इस तरह से इसको पीछे कर सकते हैं। अब हम बाहर क्लिक कर देंगे तो ये फोटो यहाँ एडजस्ट हो गई। अब हम तीसरी फोटो यहाँ पे डालते हैं, ये हम फोटो बैकग्राउंड में डालेंगे। देखिए जब पिन टू बैकग्राउंड लिखा है, इस बार ये लेना है क्योंकि ये फोटो हमने बैकग्राउंड में डालनी है दोस्तों। तो पिन टू बैकग्राउंड पे मैंने क्लिक किया। हाँ, अब देखेंगे दोस्तों मैंने क्योंकि मूव टू बैकग्राउंड किया था तो फोटो हमें दिखाई नहीं दे रही है, ठीक है। तो अब हम यहां पर सेलेक्ट कर सकते हैं मूव फ्रीली, यानी हम उसको जो ऑप्शन पहले चूज किया था उसे बदल भी सकते हैं, ठीक है। तो यहां मूव फ्रीली पर क्लिक कर देंगे तो देखिए ये सेलेक्ट हो गई यहां पर, ठीक है। अब हम इसको, अब यहां पर जो टूल है ऑर्डर का, इसे हम यूज करेंगे और इसको हम लेफ्ट में लेके जाएंगे दोस्तों। तो दोस्तों इस तरह से ये जो थर्ड फोटोग्राफ है ये हम इस तरह से पीछे बैकग्राउंड में भी लगा सकते हैं। आप देख लिया आपने, ठीक है, ओके। अब यहां पर देखिए जो भी कुछ लिखा हुआ है टेम्पलेट के अंदर इसे हम हटाकर इसकी जगह कुछ और लिख सकते हैं, ठीक है। अब मैं ये जो लिखा हुआ है इसको चूज कर लेता हूं और उसके बाद एडिट के बटन पर ऊपर क्लिक करता हूं। अब मैं यहां पर कुछ टाइप कर सकता हूं। अब देखिए मैं यहां लिख देता हूं ऑफिस टाइम, ठीक है। ये सारी इंफॉर्मेशन क्लाइंट ही आपको देगा दोस्तों। अब मैं डन पर क्लिक कर देता हूं। अब मैं इसका कलर चेंज कर सकता हूं यहां से, देखिए मैं कोई भी कलर चूज कर सकता हूं। मैं डार्क कलर चूज कर लेता हूं थोड़ा सा, ठीक है। रेड कलर भी चूज कर सकता हूं मैं यहां से। अब मैं इनके फॉन्ट भी चेंज कर सकता हूं, देखिए आप देख सकते हैं बहुत सारे फॉन्ट्स हैं, ठीक है। कोई भी एक फॉन्ट यूज कर सकता हूं, ठीक है। ये आप ट्राई करके देखिएगा, जब आप इस साइट पर आएंगे, फ्री में रजिस्टर करेंगे तो आप ये सब चीज़ें ट्राई करके देखिएगा। इस तरह की 10-12 instagram story की फ़ोटोज़ बनाइएगा खुद की ही या अपने यारों दोस्तों की, उनको बना के वैसे ही फ्री में दे दीजिएगा ताकि आपकी प्रैक्टिस भी हो जाएगी और आपकी पब्लिसिटी भी हो जाएगी कि आपने नया काम शुरू कर दिया, ठीक है। तो ये इस तरीके से हम Adobe Spark साइट के ऊपर instagram story की फोटोज बना सकते हैं। इसमें बहुत सारे फीचर्स हैं दोस्तों। ये जो फोटोग्राफ्स या जो मैंने आपको टेम्पलेट दिखाई हैं, इस साइट के ऊपर बहुत सारी स्टॉक फोटोज भी मिलती हैं जो कॉपीराइट फ्री हैं, आप उन्हें इस्तेमाल कर सकते हैं। मैं अभी आपको ये डाउनलोड करके दिखा देता हूं। अब देखिए दोस्तों, यहां पर जो हमें फ्री टेम्पलेट्स मिलती हैं उनमें अगर कोई फीचर्स हैं, जैसे एक ये फ्लावर दिख रहा है, हम चाहें तो इसको यहां से रिमूव भी कर सकते हैं। मैंने इसको सेलेक्ट किया और सबसे ऊपर जो डिलीट है वहां पर जाकर क्लिक कर दिया, तो देखिए ये डिलीट हो गया। ठीक है, अगर हमें लगता है कोई ऐसा फीचर है टेम्पलेट के अंदर जो बहुत क्लियर नहीं है तो हम उसको हटा भी सकते हैं। अब देखेंगे दोस्तों, इस इंस्टाग्राम स्टोरी फोटो को डाउनलोड करने से पहले नीचे आप देखेंगे ये अडोबी का एक वाटरमार्क है। ठीक है, इसको कैसे हटाना है मैं आपको दिखा देता हूं। यहां पर जाएंगे, ऊपर रिमूव है, इस पर एक बार क्लिक कर देंगे, रिमूव वंस। अब देखिए यहां पर ये पेड ऑप्शन है, ये नहीं लेना है। जहां पर लिखा हुआ है स्टार्टर प्लान, ठीक है, ये जो फ्री वाला है ये ले लेना है। ठीक है, अब बिना वाटरमार्क के हम इस instagram story के फोटो को यहां से डाउनलोड कर लेंगे। सबसे ऊपर जहां डाउनलोड का बटन है यहां क्लिक कर देंगे। यहां पर हम तीनों ऑप्शंस हैं जिससे हम इसको डाउनलोड कर सकते हैं, पीएनजी, जेपीजी, पीडीएफ। ठीक है, क्लाइंट जिस भी ऑप्शन में चाहे इसको डाउनलोड करके दे सकते हैं। स्टार्ट डाउनलोड पे क्लिक करेंगे। अब मैं आपको दिखा देता हूं, ये देखिए ये हमारा डाउनलोड हो गया। इसी तरह से आपके मोबाइल फोन में भी हो जाएगा। ये मैंने दो मिनट में किया है। लाइफ में पहली बार मैंने instagram story का फोटो Adobe Spark के ऊपर डिजाइन किया है दो मिनट में। आप जब इस पे प्रैक्टिस करेंगे, थोड़ा सा और समय लगाएंगे तो इससे दस गुना बेहतर आप instagram story का फोटो बना सकेंगे दोस्तों, मुझे पूरा विश्वास है। ठीक है, अब मैं इसको बंद कर देता हूं। अब दोस्तों मैं आपको तीसरी एक मोबाइल ऐप दिखाता हूं जिससे आप बहुत बढ़िया instagram story की फोटो बना सकते हैं। वो मोबाइल ऐप एक भारतीय व्यक्ति द्वारा बनाई गई है, हंड्रेड परसेंट फ्री है। ठीक है, तो चलिए वो मैं अब आपको अपने मोबाइल फोन पर दिखाता हूं। तो देखिए फ्रेंड्स, मैं अब अपने मोबाइल फोन को आपके स्क्रीन पर दोबारा लेकर आ चुका हूं। ये मोबाइल ऐप है, हंड्रेड परसेंट फ्री है, story maker insta story editor for Instagram. ये मोबाइल ऐप सिर्फ और सिर्फ instagram story की फोटो बनाने के लिए ही बनाई गई है एक भारतीय द्वारा। ठीक है, हंड्रेड परसेंट फ्री है अभी तक। ठीक है, अगर बाई चांस कभी पेड हो जाए तो इस्तेमाल करना बंद कर देना। ठीक है, तो अभी फ्री है, आप इसका इस्तेमाल कर सकते हैं। इस मोबाइल ऐप का लिंक मैंने इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिख दिया है, आप वहां से जैसे ही क्लिक करेंगे ये आपके मोबाइल फोन पर खुलेगी। ये मोबाइल ऐप है, वेबसाइट नहीं है। ठीक है, अब मैं इसको इंस्टॉल कर लूंगा। अब मैं इसको ओपन कर लूंगा, अलाउ कर देंगे दोस्तों, इसको हम नो थैंक्स कर देंगे। तो देखिए दोस्तों, ये है मोबाइल फोन, ये इस तरह से खुलती है। ठीक है, ये इसका होम पेज है। ठीक है, अब हम यहाँ पर एक instagram story की फोटो डिजाइन करेंगे। अब आप देख सकते हैं दोस्तों, इसमें बहुत सारे टेम्पलेट्स हैं। ठीक है, ये सारी इसके अंदर अलग-अलग कैटेगरीज हैं या थीम है, स्प्रिंग है, ये अर्बन है, उसके बाद सिंपल थीम है, वैलेंटाइन की थीम है। ठीक है, और उसके बाद देख सकते हैं होलोग्राम्स हैं, ग्लिच है, बहुत सारी थीम्स हैं, ठीक है। मैंने इसीलिए ये आपको मोबाइल ऐप दिखाई है कि ये फ्री है। जितनी भी टेम्पलेट्स हैं इस मोबाइल ऐप के ओनर या डिजाइनर ने ये सब डिजाइन करके यहाँ पर फ्री में डाल दिए हैं, ठीक है दोस्तों। अब हम यहाँ पर अपनी एक instagram story की फोटो डिजाइन करेंगे। यहाँ से मैंने एक टेम्पलेट चूज कर ली। तो देखिए दोस्तों ये है टेम्पलेट, ठीक है। अब हम यहाँ पर एक अपनी instagram story की फोटो डिजाइन करते हैं। बीच में जो प्लस का साइन है देख सकते हैं, यहाँ क्लिक करेंगे। जैसे ही मैंने प्लस का साइन पे क्लिक किया दोस्तों, इस मोबाइल ऐप ने मेरे मोबाइल फोन की जितनी भी इमेजेस हैं गैलरी में या फोटोज में वो दिखा दी। अब मैं यहां से वो फोटोज चूज करूंगा जिनको इस्तेमाल करके मैंने instagram story की फोटो बनानी है, क्योंकि जब क्लाइंट मुझे अपनी फोटोज भेजेगा तो मेरे मोबाइल फोन पर या फोटोज या इमेजेस या गैलरी में वो सेव होंगी, ठीक है। अब मैं यहां से चूज कर लेता हूं। एक फोटो देखिए मैंने ये चूज कर ली, ठीक है। अब मैं सबसे ऊपर जहां राइट क्लिक है यहाँ क्लिक कर दूंगा। अब मैं यहाँ पर इसको एडिट कर सकता हूं। अब देखिए यहाँ पर बहुत सारे नीचे फिल्टर्स हैं, आप देख सकते हैं। कोई भी फिल्टर आप इस्तेमाल कर सकते हैं। मैंने इसमें से एक फिल्टर चूज किया, दूसरा चूज किया, जो भी ठीक लगा वो मैं अल्टीमेटली इस्तेमाल कर सकता हूं। अब मैंने इसमें से एक फिल्टर फाइनल करके उसके बाद जहां ऊपर राइट हैंड पे क्लिक का मार्क है यहाँ क्लिक कर दिया। अब देखिए ये मेरी फोटो इस टेम्पलेट के अंदर आ गई। देखिए जो टेम्पलेट है इसने मेरी इस फोटो की लुक को कैसे एकदम से बदल दिया दोस्तों, देखिएगा। ये हमें नहीं करना पड़ा, मोबाइल ऐप ने खुद ब खुद कर दिया। तो इसी तरह से क्लाइंट की फोटोग्राफ भी यहां पर ये ऑटोमेटिकली इस तरह से कर देगा। इस तरह की सैकड़ों नहीं हजारों फ्री की टेम्पलेट्स हैं इस instagram story maker mobile app के ऊपर, ठीक है। आप बना के अलग-अलग ट्राई कीजिएगा, एक्सपेरिमेंट कीजिएगा, बहुत बढ़िया बना पाएंगे, ठीक है। अब देखिए यहां पर जो टेक्स्ट लिखा हुआ है फॉरेस्ट लव your life, यहां पर ये हम बदल सकते हैं क्योंकि ये क्लाइंट हमें बताएगा कि भाई हमें ये लिखवाना है, ठीक है। अब वो कैसे हटाना है वो मैं आपको दिखा देता हूं। फॉरेस्ट वाले पे क्लिक कर देंगे, ये वाले हिस्से पर, ठीक है। अब इसको हमने एडिट करना है, तो देखिए यहाँ पर एक एडिट का बटन छोटा सा दिख रहा है आपको, ठीक है। हम ऊपर जहां रेड रंग का एक क्रॉस का बटन है उसको इस्तेमाल करके इसको पूरा हटा भी सकते हैं और एडिट भी कर सकते हैं और इसका साइज भी बदल सकते हैं। तो हम एडिट वाले बटन पर क्लिक करते हैं। अब देखिए मैं यहाँ जो फॉरेस्ट लिखा है इसको हटाकर अब मैं यहाँ लिख देता हूं इन लाइब्रेरी, ठीक है दोस्तों। ये जो फॉन्ट है ये ऑटोमेटिकली इस ऐप ने डिसाइड कर लिया है, ठीक है। अब देखिए यहाँ पर जो एक टिक का बटन है मैं इसको सिलेक्ट कर लूंगा, तो देखिए ये इन लाइब्रेरी चेंज हो गया। अब जो नीचे लिखा है इसको भी मैं एक बार एडिट कर लेता हूं, एडिट के साइन पे क्लिक कर दूंगा। अब देखिए मैंने इसको हटा दिया, इसकी जगह मैंने लिख दिया, मैं यहाँ लिख दिया बुक्स आर माई लाइफ, ठीक है दोस्तों। अब मैं इसको आगे पीछे ऊपर नीचे कर सकता हूँ, छोटा बड़ा भी कर सकता हूँ, ठीक है। तो ये हो गया दोस्तों। उसके बाद ये जो राइट क्लिक है मैं यहाँ क्लिक कर दूंगा तो ये हमारा रेडी हो गया। तो दोस्तों ये इतना ही आसान था, मुश्किल से 40 सेकंड लगे। इस तरह की हजारों टेम्पलेट्स इस मोबाइल ऐप के ऊपर फ्री में अवेलेबल हैं, ठीक है। ये मोबाइल ऐप सिर्फ और सिर्फ instagram story की फोटो बनाने के लिए ही बनाई गई है, इसीलिए मैंने आपको इसके बारे में भी बताया है। जैसे शुरू में बताया था अभी फ्री है, एक भारतीय व्यक्ति द्वारा बनाई गई मोबाइल ऐप है।
अगर कभी पेड हो जाए तो इस्तेमाल करना बंद कर देना। अभी फ्री है, मुझे उम्मीद है ये फ्री ही रहेगी, ठीक है। अब हम इस instagram story फोटो को यहां से डाउनलोड कर लेते हैं। नीचे डाउनलोड का बटन है, यहां क्लिक कर दूंगा। अब देखिए जहां हाई लिखा है मैं इस पर क्लिक करूंगा। अब देखिए फ्रेंड्स, ये मेरी एचडी में instagram story की फोटो डाउनलोड मेरे मोबाइल फोन में हो चुकी है। ये देखिए दोस्तों, ये मेरे मोबाइल फोन में ये instagram story की फोटो डाउनलोड होके आ चुकी है। अब दोस्तों मैंने आपको तीन अलग-अलग साइटों पे और मोबाइल ऐप्स के ऊपर instagram story की फोटोज और वीडियोस को बनाना सिखा दिया है। अब हमने जितनी भी instagram story की वीडियोस और फोटोज बनाई हैं वो सब की सब अब हम अपनी freelancing site Fiverr के ऊपर जाकर अपनी गिग में या जिसे विज्ञापन या एडवर्टीजमेंट कहते हैं वहां डालेंगे और उस विज्ञापन, गिग या एडवर्टीजमेंट को पब्लिश करेंगे ताकि काम मिलना शुरू हो। अब देखिए दोस्तों, अब मैं दोबारा से आपको Fiverr freelancing site पर ले आया हूं। ये मेरा लैपटॉप है, ठीक है। हम यहीं से गए थे डिजाइनिंग करने और सीखने के लिए। अब हमने जो भी instagram story की वीडियोस या फोटोज बनाए हैं, तैयार किए हैं, अब हम अपने इस विज्ञापन में अपलोड करेंगे। देखिए यहाँ नीचे आएंगे तो यहाँ पर सबसे पहले हम फोटो डालेंगे और उसके बाद वीडियो डालेंगे, ठीक है। देखिए यहाँ लिखा हुआ है गिग फोटोज, जहां ब्राउज लिखा है यहाँ क्लिक करेंगे। अब देखिए यहाँ पर दो फोटोग्राफ्स हैं, ये मैंने दोनों सेलेक्ट कर ली। ये देखिए मेरी दोनों instagram story की फोटोज यहाँ पर आ चुकी हैं, ठीक है। अब हम यहाँ पर अपना instagram story के जो वीडियोस हैं वो भी डाल देते हैं। मैं ब्राउज पे जाऊंगा। अब मैंने दोनों वीडियो सेलेक्ट कर लिए दोस्तों और इनको भी अब हम यहाँ पर डाल देते हैं। अब देखिए दोस्तों, मैं आपकी जानकारी के लिए बता दूं कि हमारे इस गिग में एक ही वीडियो अलाउड है, दो अलाउड नहीं है। तो आप बना बेशक दस लीजिएगा, लेकिन अपने इस गिग या विज्ञापन में एक ही डालिएगा, ठीक है, एक अलाउड है, ठीक है। और उसके बाद हम नीचे आते हैं तो यहाँ पर हम पीडीएफ भी डाल सकते हैं। सपोज हमने कोई सैंपल पीडीएफ में बनाया हुआ है तो वो भी हम यहाँ पर डाल सकते हैं, ठीक है। उसके बाद देखिए यहाँ पर लिखा हुआ है एक I declare that these materials were created by myself और बाय my team. तो ये इस तरह की एक आपसे कमिटमेंट लेते हैं। उसके बाद यहाँ पर आपने एक टिक कर दिया और इसको हमने सेव एंड कंटिन्यू पे क्लिक कर दिया। Almost there, let's publish your gig and get some buyers rolling in, ठीक है। अब जैसे मैं पब्लिश गिग पर क्लिक करूंगा, ये हमारा विज्ञापन, एडवर्टीजमेंट या गिग Fiverr freelancing site के ऊपर लाइव हो जाएगा, कस्टमर देख पाएगा। चलिए हम करके देखते हैं। अब देखिए दोस्तों, यहाँ पर कुछ ये पेड ऑप्शन है Fiverr freelancing site से, ये हमने नहीं लेने हैं, ठीक है, इनको भूल जाइए, एक्सप्लेन भी नहीं कर रहा, इसको देखिए ही मत, सिर्फ डन पे क्लिक कर दीजिए, ठीक है। अब देखिए दोस्तों, यहाँ लिखा हुआ है congratulations on creating your new gig, ठीक है। अब वो जो गिग है वो यहाँ पर है, उसका नाम, ठीक है। अब यहाँ से मैं चेक कर सकता हूँ बहुत सारी चीजें, मैं यहाँ से इसको एडिट कर सकता हूँ। लेट्स से मैंने जो अभी यहाँ पर instagram story का फोटो डाला है या वीडियो डाला है उसको हटाना है, दूसरा लगाना है, डिस्क्रिप्शन बदलना है, टाइटल बदलना है, कुछ भी बदल सकता हूँ एडिट पे जाके। पॉज कर सकता हूँ, शेयर कर सकता हूँ, डिलीट कर सकता हूँ, ठीक है। लेट से प्रीव्यू करके देखता हूँ कि कस्टमर को कैसा दिखता है। तो देखिए ये प्रीव्यू है, ठीक है। तो यहाँ पर ये जो मैंने एक सैंपल अपना डाला था वो दिख रहा है, यहाँ से मुझे दूसरा सैंपल भी दिखेगा। और जो मैंने यहाँ पर वीडियो डाला था एज ए सैंपल, ताकि मेरा कस्टमर मेरे बनाए हुए instagram story के वीडियो को भी देख ले, वो Fiverr की टीम रिव्यू करती है और 24 घंटे बाद आपके गिग के ऊपर दिखता है। ये तो मैंने अभी दो सेकंड पहले डाला इसलिए फोटोग्राफ्स तो दिख रहे हैं, वीडियो 24 घंटे बाद दिखेगा, ठीक है। तो आप जब डालेंगे तो उसके एक दिन बाद आपका वीडियो भी यहाँ दिखेगा। और यहाँ पर देखिए ये हमने रेट्स डाले थे अलग-अलग, ठीक है, पैकेज लगाए थे यहाँ पर, याद होगा आपको। तो ये वो सब दिख रहे हैं। कस्टमर यहाँ से कॉन्टैक्ट करेगा, कॉन्टैक्ट सेलर पर क्लिक करेगा, आपसे कॉन्टैक्ट करेगा, नेगोशिएट कर लीजिए, उसके बाद डील हो जाए तो वो आपको काम देगा और आप काम करके पूरा करके उसको दे देंगे तो आपको उसके द्वारा पेमेंट होगी। अब मैं आपको ये दिखाता हूं कि वो पैसा जो आपको कमाई होगी Fiverr freelancing site से, वो आपके पास भारत में पहुंचेगी कैसे, ठीक है। सबसे ऊपर जहां अर्निंग्स लिखा है यहां क्लिक करेंगे। अब आप देखेंगे दोस्तों विड्रॉल मेथड है paypal. आप में से जिनको नहीं पता बता देता हूं, paypal एक इंटरनेशनल पेमेंट गेटवे है। paypal का अकाउंट बनता है दो मिनट में। आपका जो भारत का सेविंग बैंक अकाउंट होता है वो paypal के साथ अटैच हो जाता है एक ईमेल के जरिए, ठीक है। और वो जो ईमेल है वो आपने यहां पर डाल देनी होती है। उस ईमेल के जरिए paypal अकाउंट के जरिए पैसा आपके भारतीय सेविंग बैंक अकाउंट में पहुंच जाता है। अभी ये आपको paypal अकाउंट बनाने की आवश्यकता नहीं है, फ्री में बनता है। अगर आप बनाना चाहते हैं तो मैंने एक वीडियो बनाकर इसके बारे में कि paypal का अकाउंट दो मिनट में कैसे बनाएं यूट्यूब पर डाल रखा है। मैं उस वीडियो का लिंक इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिख दूंगा। दो मिनट में अपने मोबाइल फोन पर बिना एक पैसा खर्च किए paypal का अकाउंट बना लीजिएगा। अभी जरूरत नहीं है, जब पेमेंट आ जाए, कुछ अर्निंग हो जाए तो आप paypal का अकाउंट बनाने की जहमत उठाएं। अभी फिलहाल तो सिर्फ Fiverr freelancing site से काम पकड़िए, instagram story के फोटो या वीडियोस बनाने का। कमाई जब आ जाए तो ये बना लीजिएगा paypal का अकाउंट भी, ठीक है। तो दोस्तों आपने देख लिया, बहुत ही आसान है, एक बिल्कुल नया और यूनिक तरीका है। आपके हाथ में एक स्किल भी आ जाएगा, कौशल भी आ जाएगा, हुनर भी आ जाएगा और यही स्किल, कौशल और हुनर आपको कमाई करके भी दे सकता है। आज की डेट में अगर अपने घर बैठकर खाली समय में सिर्फ अपने मोबाइल फोन से ही एक नया स्किल, हुनर सीखने का मौका मिल जाए तो इसमें कोई हर्ज नहीं है दोस्तों। और सोने पे सुहागा ये कि आप उसमें से अच्छी खासी यूएस डॉलर्स में कमाई भी कर सकें। तो ये तो थी बात फ्रेंड्स जहां तक पार्ट टाइम कमाई की बात है। इसके अलावा अगर आप एक फुल टाइम जॉब ढूंढ रहे हैं, अभी तक नहीं मिली है किसी भी कारण से, या कहीं जॉब कर रहे हैं उससे खुश नहीं है, चेंज करना चाहते हैं, बेटर जॉब चाहिए, तो मैंने काफी वीडियोस बनाकर यूट्यूब पर डाल रखे हैं जिनमें मैंने बड़ी यूनिक ट्रिक्स के बारे में बताया है, जिन्हें फॉलो करके हजारों लोगों की मन मुताबिक फुल टाइम नौकरियां लगी हैं। मैं उन वीडियोस के लिंक इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिख दूंगा, आपके पास समय हो आप उन्हें भी देख लीजिए, आपकी मन मुताबिक फुल टाइम नौकरी भी जरूर लग जाएगी। तो ये थी video friends, thank you very much.